रिकॉर्डिंग ऑन है, कर दिया ना? यस जी, वेरी गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है। और <coughs> जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं, बच्चे होमवर्क तो करके लेके आए हैं, पर इतना सा लिख करके मैसेज लिखना था ना लायक तेरे को, मतलब देखो इतना सा लिख करके लाया है भाई, लाया है, इस बात की मैं खुशी लेता हूं। हाँ, ऑफिस में फ्री टाइम में लिखा है। हम्म, चल गुड, ट्राई तो किया। मतलब तूने ना डायरेक्ट कंक्लूजन लिखा है, मालूम? प्रोविजन नाम की भी कोई चीज होती है। वाह, अरे प्रोविजन तो लिखता रहे लाला। और जितने बच्चे ऑनलाइन हैं, पूरी उम्मीद है आपने होमवर्क तो किया नहीं होगा, बोलो हाँ। पूरी उम्मीद है आपने होमवर्क तो किया नहीं होगा, बोलो हाँ। गिरिराज होमवर्क किया है क्या बताना। अच्छा, शुरुआत में सबसे पहले जरूरी बात, जरूरी बात यह है कि बहुत दिनों से ये जो लेक्चर है ये यूट्यूब के ऊपर ओपन चल रहा है। कल से हम लोग जो लेक्चर है ये शिफ्ट कर देंगे कहाँ पे, कल से ये लेक्चर हम लोग शिफ्ट कर देंगे हमारे ऐप पे। तो, तो जो एकत्वम का हमारा ऐप है भाई साहब, उसके ऊपर हम लोग ये लेक्चर शिफ्ट कर देंगे। आप सभी लोगों से दरख्वास्त है कि प्लीज ऐप से रिलेटेड सारे काम आप प्लीज करके रखें। मैं आपको टेक्निकल टीम का नंबर दे रहा हूं, अगर आपको किसी भी तरीके का तकलीफ है तो टेक्निकल टीम से संपर्क करें। टेक्निकल टीम का नंबर प्लीज सब लोग लिख लें, ठीक है। टेक्निकल टीम का नंबर लिख लें, 8956784254, 8956784255। ये जो टेक्निकल टीम का नंबर है ये सुबह 10 बजे से लेके शाम में 7 बजे तक के एक्टिव रहता है। तो इस टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, अपना टेक्निकल सुविधा ले सकते हैं। तो कल थोड़ा सा ऑफिस से टाइम निकाल करके प्लीज मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका जो लेक्चर वगैरह है सब लागू हो जाए। यस, ये सारी चीज़ें च-, अ, you know चालू हो जाए। तो टेक्निकल टीम का ये नंबर है भाई साहब, आप क्या कर दीजिएगा, फॉलो कर दीजिएगा। यस <clears throat> done. अच्छा जी, बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे। <clears throat> हम कौन से टॉपिक में हैं? हम हैं रिटर्न नाम के टॉपिक में। घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही हमें क्या करना था बेटा, रिटर्न फाइल करना था। याद आ रहा है तुम लोगों को? सो, अगर घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही हमें रिटर्न फाइल करना था, यस और नो? अगर हमने क्या करना था, रिटर्न फाइल करना था, तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि भैया रिटर्न के लिए आपको क्या जरूरी है, पैन जरूरी है। तो चलो एवरीवन, पैन के कितने लोगों को जरूरी था, बुक नहीं खोलना, रिवाइज करो जल्दी से। कितने लोगों को पैन लेना जरूरी था? पहली person, every person who total income exceed basic exemption limit. दूसरा चैरिटेबल ट्रस्ट, हाँ Charitable trust. Third, if income so total turnover from the business exceed 5 lakhs, याद आ रहा है क्या? चौथा, अदर नहीं याद आ रहा ना बेटा? क्या हुआ बेटा, तुमको लगा था, क्या लगा था sarda खुश होगा, शाबाशी देगा, ओ सी ए, ए सी ए, एफ सी ए, ओ बोलो नहीं याद आ रहा? पलटो पेज, पलटो पलटो, जाओ जाओ जाओ, पलटो पलटो, कुछ रिवाइज नहीं करके आया नालायक को। हाँ, अब कुछ याद आया? पहला पर्सन जिसकी इनकम एक्सीड कर रही है बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से, दूसरा चैरिटेबल ट्रस्ट, तीसरा बिजनेस जिसका ग्रॉस रिसीट या टर्नओवर कितने से ऊपर जा रहा है, बोलो जल्दी से, 5 लाख रुपए से ऊपर जा रहा है। Next individual, other than individual if financial transaction exceed 2.5 lakh. पांचवा person holding the position of director, partner, trustee, MD, CEO, yes और no, right. <coughs> Sixth, any other person notified. अगर हम एनी अदर पर्सन नोटिफाइड की बात करें तो उसमें था कि भैया अगर कैश डिपॉजिट जो है ये 20 लाख से ऊपर जा रहा है, अगर कैश विड्रॉ 20 लाख से ऊपर जा रहा है, या फिर आप सीएसीसी अकाउंट ओपन करने वाले हैं तो आपको पैन लेना है। पैन कब तक के लेना है? देखो बॉस, ट्रस्ट के केस में या बिजनेस के केस में before the end of financial year, बाकी सब के केस में 31 मई, और जो ट्रांजैक्शन वाले सिचुएशन है उसमें हमें एटलीस्ट 7 डेज बिफोर द ट्रांजैक्शन लेना है। इसके बाद हम लोग, अ, यू नो, <clears throat> आधार पे आए थे कि भैया अगर आपको रिटर्न भरना है या पैन भरना है तो आपको क्या करना जरूरी है, आधार लेना जरूरी है। हालाँकि नॉन रेसिडेंट को आधार नहीं लेना है, नॉन सिटीजन को आधार नहीं लेना है, पर्सन जो आसाम, मेघालय, जम्मू कश्मीर में है उसको पैन नहीं लेना है, एंड सॉरी आधार नहीं लेने की जरूरत है, एंड पर्सन 80 और अबव इसको आधार लेने की जरूरत नहीं है। फिर हमने देखा था modes of filing the return, क्या तुम्हें याद है mode of filing the return? मालिक mode of filing the return के अंदर में सबसे पहले हम लोगों ने देखा था central government has power to provide exemption to class और classes of person from filing the return, 139(1C। दूसरा हमने देखा था बल्क रिटर्न 139(1A, क्या ये ऑप्शनल है या मैंडेटरी है? याद करो, ऑप्शनल है या मैंडेटरी है? ऑप्शनल था। सिर्फ कितने सिटीज के अंदर में लागू था? 16। वही एम्प्लॉयर जो टैन रखता है और जिसके पास एंड रिटर्न वो क्या कर सकता है, एम्प्लॉयर की तरफ दे सकता है। फिर हमने पढ़ा था 139B। अब 139B की अगर बात की जाए, यस, 139B <clears throat> की अगर बात की जाए तो टीआरपी रिटर्न भर सकते हैं। मेरा सवाल है, हु कांट बी टीआरपी? तीन लोग can't be TRP, CA, legal practitioner, any other class of person specified. फिर, अ, हमने देखा था टीआरपी कौन से रिटर्न नहीं भर सकता। होमवर्क करके आइए तू।
नहीं आई ना होमवर्क करके, चल जा बाहर, बढ़िया। अगली बार अगर तूने होमवर्क नहीं किया, समझ रही नालायक। हाँ चलो जल्दी बताओ। अ, बेबी, हाँ कौन से रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकता? टैक्स ऑडिट वाले केसेस, नॉन रेसिडेंट वाले केसेस, एंड अगर उसने ओरिजिनल रिटर्न नहीं भरा तो वो रिवाइज रिटर्न नहीं भर सकता। क्लियर है मालिक? चलो बहुत बढ़िया। 139 फिर हमने पढ़ा था भैया किस किस को रिटर्न भरना है, याद है 6 पॉइंटर बनाए थे हम लोगों ने और ये सबसे बड़ी लिस्ट थी। चलो स्टार्ट अगेन, किस किस को रिटर्न भरना है? पहला कंपनी, फर्म, एलएलपी, राइट, इसको रिटर्न भरना है। दूसरा आरओआर हैविंग एसेट्स और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया इधर एज अ बेनिफिशियरी और एज अ बेनिफिशियल ओनर। तीसरा individual HUF AOP BOI AJP if income before deduction और एग्जम्पशन एक्सीड, बोलो बेटा बेसिक एग्जम्पशन लिमिट। चौथा person other than individual HUF AOP BOI AJP अगर इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है। पांचवा अगर करंट अकाउंट में डिपॉजिट कितने से ऊपर हो बेटा 1 करोड़, सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट कितने से ऊपर हो बेटा 50 लाख। तीसरा इलेक्ट्रिसिटी बिल कितने से ऊपर आ जाए 1 लाख, फॉरेन ट्रेवल पे खर्चा कितने से ऊपर हो जाए 2 लाख। <clears throat> बिजनेस का profit, sorry turnover of business exceed 60 lakh, gross receipt from business exceed 10 lakhs. याद आ रहा है क्या मालिक आपको? यस। सीनियर सिटीजन के केस में टीडीएस टीसीएस डिडक्टेड 50,000 से ऊपर हो, अदर देन सीनियर के केस में 25,000 से ऊपर हो तो आपको रिटर्न भरना है। याद आ रहा है मालिक? इसके बाद हमने देखा था अदर पर्सन के लिए 139 4A अ चैरिटेबल ट्रस्ट, याद रखने का तरीका, चैरिटेबल ट्रस्ट की इनकम 11 एंड 12 के अंदर में एग्जाम्प्ट होती है। एग्जम्पशन से पहले अगर इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो आपको रिटर्न भरना है। दूसरा 139 4B, 139 4B में हम लोगों ने देखा था पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी को अपना इनकम एग्जाम्प्ट करवाना होता है सेक्शन 13A के अंदर में, अगर उनकी इनकम 13A के पहले you know basic exemption limit से ऊपर है तो रिटर्न भरना है। फिर <clears throat> सामने ऑफिस है, सामने ऑफिस है। 139 4C ऐसे इंस्टीट्यूशन जो सेक्शन 10 में कवर होते हैं इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, बिफोर क्लेमिंग दैट एग्जम्पशन तो आपको रिटर्न भरना है। फिर 3 केसेस थे जो इंस्टीट्यूशन 35 में कवर्ड है, business trust and investment funds, ये रिटर्न भरना जरूरी है, प्रॉफिट हो या लॉस हो। याद आ रहा है। इसके बाद हमने देखा था the due date for filing return, right, all those cases, not just company, company के केस में तो ये फिक्स है, बट ऑल दोज केसेस जो टीपी के अंदर में आ रहे होंगे वो thirty November of the assessment year के अंदर में आते हैं, अदर्स थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के अंदर में आते हैं, बराबर है। Others liable to tax audit, not liable to tax audit. If they are liable to tax audit, if they are liable to tax audit thirty first October, if they are not liable to tax audit thirty first July. याद आ रहा है मालिक सभी को, हाँ या ना? डन। अच्छा जी, <clears throat> फर्म के केस में अगर फर्म tax ऑडिट में कवर है तो पार्टनर का रिटर्न भी उसके बाद जाएगा। सेक्शन 5A अगर आप पोर्टुगीज सिविल लॉ के अंदर में कवर हो रहे हैं तो हस्बैंड एंड वाइफ की इनकम इक्वली डिवाइड होती है अदर देन सैलरी इनकम। तो फिर जब जो ड्यू डेट हस्बैंड के लिए होगी वही वाइफ के लिए होगी, जो वाइफ के लिए होगी वही हस्बैंड के लिए होगी, वाइस वर्सा। याद आ रहा है? यहां तक का पूरा चैप्टर रिटर्न के अंदर में आपने पढ़ा है, बोलो हाँ, यस। प्लस अब एक और पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर आपको याद हो तो हमने एक tax प्लानिंग वाला tax केस स्टडी पढ़ा था जिसमें डिविडेंड इनकम भी था, डिविडेंड से पहले एडजस्ट करना या पीजीबीपी से पहले एडजस्ट करना, याद आ रहा है आपको? हम लोगों ने बेसिक, अ, tax कैलकुलेशन में पढ़ा था, राइट। उससे रिलेटेड एक और पॉइंट है, पर मैं आपको वो सभी को बता दूं कि वो हम कहाँ देखने वाले हैं, डिविडेंड। जब आईएफओएस में पढ़ते रहेंगे taxation ऑफ डिविडेंड, वहां हम उससे रिलेटेड एक और क्लैरिफिकेशन देखेंगे। क्लियर है मालिक? चलो जी आ जाओ। Due date of filing return and return हम लोगों ने पढ़ लिया। अब आते हैं consequences of not filing the return within the due date. अगर हम ड्यू डेट पे रिटर्न फाइल नहीं करते तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? अगर हम ड्यू डेट पे रिटर्न फाइल नहीं करते तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? आ जाते हैं इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है। देखिए पहला कॉन्सिक्वेंसेस है इसका इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 234A। अगर आप रिटर्न टाइम पे नहीं भरते तो आपको सबसे पहले लगता है इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 234A। अगर आप रिटर्न टाइम पे नहीं भरते तो आपको सबसे पहले लगता है इंटरेस्ट अंडर 234A। ये जो इंटरेस्ट नाम की चीज है ये बहुत जरूरी है कि आप इंटरेस्ट 234A, B and C तीनों एक साथ पढ़ें। तो in order to have a better clarity अगर आप देखेंगे इंडेक्स में जाकर के देखो, नाइन्थ चैप्टर पूरा का पूरा सिर्फ इंटरेस्ट के लिए रखा गया है। तो पूरे income tax में जहां पे भी इंटरेस्ट कवर हो रहा है वो एक ही चैप्टर के अंदर में कवर कर दिया। And maximum of the cases जब आप अपना कंप्यूटेशन भी देखोगे 234 ए बी सी तीनों एक साथ आता है। तो और you know जितने भी आप फाइनल के प्रॉब्लम्स देखोगे यहाँ पे तीनों भी आपको एक साथ कैलकुलेट करने बोलता है। तो it's better हम 234 ए को यहाँ देखें। तो पहला कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? कॉन्सिक्वेंसेस नंबर 1 आपके ऊपर लग जाता है इंटरेस्ट। इसका एक शॉर्ट पार्ट मैंने यहाँ पे आपको दिया है, पर मैंने फिर भी यहाँ पे लिखा only relevant part covered, it is further later on discussed. समझ में आ रही बात? So it is covered in a separate chapter called as interest. बढ़ते हैं आगे। अगर आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो दूसरी चीज है फीस। अगर आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो दूसरी चीज क्या है, बोलो जल्दी से, फीस आप लोग को क्या है, एप्लीकेबल है। फीस आप लोगों को क्या है, एप्लीकेबल है।
इसके पीछे की दो मिनट की हिस्ट्री समझिए, आपको पूरा लॉ समझ में आ जाएगा। हिस्ट्री क्या थी? देखिए, रिटर्न फाइल जब आप करते हैं, ये return income tax department process कर रहा है? Well the answer is no, इसे थर्ड पार्टी प्रोसेस करती है। अब who is the third party जो इसे प्रोसेस करती है? पहले टीसीएस प्रोसेस करता था, as of now Infosys process करता है। यस, एज ऑफ नाउ पूरे के पूरे रिटर्न जो होते हैं इनको प्रोसेस जो होता है ये पूरा का पूरा इन्फोसिस करता है। ये कॉन्ट्रैक्ट इन्फोसिस को दिया हुआ है। अब इन्फोसिस ने क्या किया हुआ है, एक बल्क कॉन्ट्रैक्ट पूरा का पूरा income tax डिपार्टमेंट से लिया हुआ है to process all the return. वो जो हम करते नहीं है one forty three one summary assessment, तो उसके पीछे का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर इन्फोसिस ने लगाया हुआ है। यस, अब सिचुएशन क्या है? सिचुएशन ये है <coughs> अब सिचुएशन ये है कि लोग क्या करते थे, रिटर्न लेट भरते थे। Now every return has to go through processing. आपने बल्क कॉन्ट्रैक्ट पहले दे दिया और उसके बाद क्या करते थे, जो लेट लतीफी वाले आते थे ये लोग रिटर्न नहीं भरते थे और बाद में इन रिटर्न को क्या करती थी सरकार, प्रोसेस में डालती थी। अब जो इंडिविजुअल रिटर्न प्रोसेस में जाते थे अलग-अलग टाइम पे, इनके लिए सेपरेट फीस लगती थी क्योंकि ये बल्क कॉन्ट्रैक्ट के पार्ट नहीं थे। इनके लिए सेपरेट फीस लगाई जाती थी क्योंकि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर वापस रन किया जाता था। इसका कॉस्ट भी income tax डिपार्टमेंट बेयर करता था। It was sir Arun Jaitley. Arun Jaitley sir ने क्या किया, he was then finance minister, उन्होंने बोला यार ये जो रिटर्न लेट फाइल कर रहे हैं इनका रिटर्न प्रोसेस करने का फीस हम क्यों बेयर करें, रादर वो बेयर करे। आप बहुत ध्यान से देखिए, यहां उन्होंने पेनल्टी वर्ड को यूज नहीं किया। There is a very specific logic, उन्होंने पेनल्टी वर्ड यूज नहीं किया क्योंकि पेनल्टी अगर वर्ड लिख देते तो पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड लगा, फिर पेनल्टी को एग्जम्पशन के राइट्स है, you know कमिश्नर उसको एग्जम्प्ट कर सकता है। फीस में ऐसा कुछ income tax ने लिखा ही नहीं था। तो बड़े smartly in you know Arun Jaitley sir ने क्या बोला, ये जो फीस है प्रोसेसिंग का ये हम नहीं देंगे, the person who is filing the late return he will provide a fees, हम क्यों दें यार। और इससे सरकार का बहुत बड़ा पैसा बच गया क्योंकि अब जो लेट भर रहा है उसके ऊपर ये बर्डन शिफ्ट हो गया, rather than income tax department ये बर्डन अपने ऊपर लेता था। And that is the reason इसको पेनल्टी वर्ड ना बोल करके क्या बोला गया, फीस बोला गया। नाउ पर्सन अगर कोई रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं करता जो वन थर्टी नाइन वन के अंदर में लिखा है, the fees is five thousand rupees which shall be payable. पहले ये फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड हुआ करती थी, अब एक स्टैंडर्ड है फाइव थाउजेंड रुपीज। अब क्या है बेटा, स्टैंडर्ड है फाइव थाउजेंड रुपीज। फर्दर एक और क्राइटेरिया है, अगर टोटल इनकम, अगर टोटल इनकम पांच लाख से ऊपर से ऊपर नहीं जा रही, अगर टोटल इनकम पांच लाख रुपए से ऊपर नहीं जा रही, the fees amount can not exceed one thousand, the fees amount can not exceed one thousand. तो चलो फटाफट बताना, if a person do not file the return, बोलो मेरे साथ, if a person do not file the return the fees is rupees five thousand, बराबर है।
ये फीस दोनों टाइम पे लगती है, रिटर्न नहीं भरा तब भी, रिटर्न लेट भरा तब भी। पॉइंट टू बी नोटेड, ये सिर्फ रिटर्न लेट भरने पे नहीं है, रिटर्न नहीं भरा मतलब आपने रिटर्न टाइम पे नहीं भरा, तो non filing of return, late filing of return, दोनों के ऊपर फीस लगाई जाती है। Fees is 5000 rupees, but if the total income does not exceed, बोलो बेटा 5 lakh, the maximum fees is 1000 rupees. Clear है मालिक? अच्छा जी। <clears throat> सर क्या ये फीस लगाने के लिए कोई लेटर या नोटिस भेजना जरूरी है? मैंने आपसे पहले ही कहा, this is not a penalty, opportunity of being heard is not required. Hello, this is not a penalty, opportunity of being heard is not required. ये डायरेक्टली एप्लीकेबल है, समझ में आ रही बात? ये ऑटोमेटिक एप्लीकेबल है। और इसी के लिए देखेंगे जो आपके ऑफिस के सॉफ्टवेयर होते हैं, द मोमेंट रिटर्न लेट है ये ऑटोमेटिकली उसको इंक्रीज कर देता है, प्लस 234 ए बी सी लगाता है वो अलग। समझ में आ रही है बात? अच्छा जी सर, आज एक होमवर्क दे रहा हूं, होमवर्क करके आना है। होमवर्क ये है, सपोज कर लीजिए मेरा tax पेबल ही जीरो है, मैं इनकम की बात नहीं कर रहा हूं, मेरा tax पेबल ही जीरो है, क्या मेरे पे फीस एप्लीकेबल है क्या? <clears throat> अंडरस्टैंड कीजिए सर, tax पेबल कैसे जीरो हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? एग्जम्पशन क्लेम कर रहे हैं हम, रिटर्न हमने फाइल नहीं किया, हम एग्जम्पशन क्लेम कर रहे हैं, रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया, हम एग्जम्पशन क्लेम कर रहे हैं, tax payable is zero, return not filed on time, बताइए क्या फीस एप्लीकेबल है? आज ये होमवर्क करके आना, अपने ऑफिस में इस बात पर डिस्कशन जरूर करना, ठीक है? ये प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है। <coughs> रिटर्न नॉट फाइल्ड, लेट फाइल्ड, दोनों केस में फीस है, बराबर है। सपोज रिटर्न लेट फाइल्ड और हम इन, हमारी इनकम क्या है, एग्जाम्प्ट, जिस चक्कर में हमारा tax पेबल क्या है, zero. So if tax payable is zero, will there be fees under 234F? ये मेरा सवाल है। मैं सवाल फिर एक बार तीसरी बार रिपीट कर दूं, ठीक है? जितने बच्चे ऑनलाइन है ध्यान से सुनना। If my tax payable is zero because of exemption, I am not filing the return, whether I am liable to pay fees, yes और नो? समझ में आ रही बात? So person liable to pay fees for furnishing return of income after the due date. A fees of 5000 shall be payable if return is furnished after the due date. However, if total income does not exceed 5 lakh, fees shall not exceed 1000. Fees shall not exceed 1000. Clear है मालिक? Okay. Okay. रजिस्टर में जाओ, प्लीज राइट डाउन। रजिस्टर में जाओ, इंपॉर्टेंट पार्ट है, लिखना है। 234F, 234F, If return is not filed on time, if return is not filed on time under section 139(1, under section 139(1, then, then a fees of rupees 5000 is applicable. A fees of rupees 5000 is applicable. Yes. Further, if the income does not exceed 5 lakh, further, if the income does not exceed 5 lakh, then, then the fees shall not exceed 1000. Yes. Done है मालिक। चलिए एक बार मेरे साथ रिकॉल करो सारे के सारे, ठीक है। मैं आपको सेक्शन बता रहा हूं, आपको रिकॉग्नाइज करना है कौन सा सेक्शन क्या था। 139A बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, बहुत बढ़िया, नालायक पैन। 139 डबल ए, आ से आधार। 234F
Quality for not filing return.
Fees, F for fees है ना। 139
139 return.
मैंडेटरी रिटर्न। 139(1 Due date of filing return. क्या? Due date of filing return. 139 B बकवास scheme of filing return, TRP. बकवास scheme of filing return, TRP. 139 1 C exemption from filing return. 139, हाँ, 139 बोलो, हम्म, 1A। क्या हुआ बेटा, ca final में थे ना, तुम्हारा तो ध्यान है, तुमको समझ में आ रहा है। तुम ना 8 सेक्शन पढ़ चुके हो इस चैप्टर में। कितने? 8 सेक्शन। एक मिनट, 272 ए नहीं याद आ रहा, पलटो। Penalty for non compliance of PAN. कितने सेक्शन हो गए बेटा? 9 सेक्शन। पढ़ते वक्त लगता ही है 9 सेक्शन हो गए, 9 सेक्शन हो गए। चलो रिपीट करो मेरे साथ एक बार। What is 139 A? PAN. 139 double A, F for 139 mandatory return, 139 1, एक due date of filing return, ऐसे याद रखो, एक due date of filing return. B बकवास स्कीम टीआरपी, अपने लिए तो बकवास ही है। 139 1 C exemption of filing return, 1 A bulk return, 272 A penalty. Sorted है? थोड़ी देर बाद फिर पूछूँगा, है ना, थोड़ी देर बाद फिर पूछूँगा। चलिए आइए इधर चलते हैं, लॉस रिटर्न। आज आपको पूरी डिटेल्स बताता हूँ किस बारे में, लॉस रिटर्न, ठीक है, ध्यान से सुनना। हम बात करने जा रहे हैं सेक्शन 139(3, किस बारे में बच्चे? Loss return. किस बारे में बच्चे? Loss return. सबसे पहले बात, कहाँ आ गए हम? प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स के अंदर में आ गए। कुछ बातें प्रैक्टिकली समझना। There is nothing called as loss return. A return is a return, but a return which specifies certain losses is called as loss return. समझ में आ रही बात? So loss return is a return showing loss. So it's a return showing, बोलो, लॉस। क्लियर? बताइए, एक साल आपने क्या किया है? लॉस रिटर्न भरा, अगले साल प्रॉफिट रिटर्न भरा, कोई कॉन्सिक्वेंसेस?
Answer is no, it's a myth. ऐसा नहीं है कि एक साल आपने प्रॉफिट भरा तो हर साल ही प्रॉफिट भरना पड़ेगा। Business has four cycles, initial, expansion, peak, regression. याद आ रहा है क्या? फाउंडेशन में पढ़ा था। तो हर बिजनेस का एक फेज होता है, लॉस भी एक फेज है। Yes, negative income is also an income. चलिए क्लबिंग से जोड़ते हैं, क्लबिंग से जोड़ते हैं। इनकम क्लब होती है, क्या लॉसेस भी क्लब होते हैं? इनकम क्लब होती है, यस। क्या लॉसेस भी क्लब होते हैं? Answer is yes, because negative income is also an income. So losses are also, बोलो बेटा, क्लब्ड, बराबर है। लॉसेस आर ऑल्सो क्लब्ड। पर लॉसेस क्लब करने के लिए डोंट यू थिंक सो पहले income tax डिपार्टमेंट को पता होना चाहिए what are the losses? Don't you think so? Income tax department को पता होना चाहिए व्हाट आर द लॉसेस। और इसी के लिए क्या किया जाता है, लॉस इंटीमेशन का प्रोविजन आया जिसको हम लॉस रिटर्न बोलते हैं। बिकॉज जब तक कि income tax डिपार्टमेंट को पता ही नहीं होगा कि भाई लॉस है क्या और किस चीज से अराइज हुआ है, तब तक कि वो लॉस का सेट ऑफ देंगे कैसे आपको। हेंस, हेंस उन्होंने क्या किया, लॉस इंटीमेशन का प्रोविजन लेकर के आया through the concept of loss return, through the concept of loss return, बराबर है। अच्छा जी, <clears throat> पहले मैंने प्रॉफिट का रिटर्न भरा, रिवाइज रिटर्न मैंने लॉस रिटर्न भरा। Can a loss return be revised? हाँ। चलो जितने बच्चे ऑनलाइन है फटाफट दे-, बताओ, क्या लॉस रिटर्न रिवाइज हो सकता है, हाँ या ना? क्या लॉस रिटर्न रिवाइज हो सकता है, बोलो हाँ या ना। <clears throat> क्या लॉस रिटर्न हो सकता है, बोलो हाँ या ना, रिवाइज हो सकता है? Answer is, answer is yes. आप लॉस रिटर्न रिवाइज कर सकते हो। पूछो क्यों? क्योंकि लॉस रिटर्न जो होता है ना, अगर कोई भी लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना है, लॉ कहता है return must be file on time. So जो रिटर्न है वो टाइम पे फाइल किया गया है। All those return which are filed on time can be revised. So third point, loss return can be, बोलो बेटा, रिवाइज्ड। बिल्कुल हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। <coughs> हम्म, next point, next point sir, ये जो लॉस रिटर्न है, बराबर है, मैंने ओरिजिनल रिटर्न भरा, उसके बाद मैंने लॉस रिटर्न भरा, income tax डिपार्टमेंट किसको कंसिडर करेगा?
ऑब्वियसली रिवाइज को। समझ में आ रही बात? Revise return will step in the shoes of original return. Clear है मालिक? अच्छा जी सर, ये जो लॉस रिटर्न है क्या इसे टाइम पे फाइल करना जरूरी है? Answer is yes. Section number 80 of income tax, कौन सा सेक्शन नंबर 80 ऑफ income tax कहता है अगर तीन लॉसेस कैरी फॉरवर्ड करने हैं, तीन लॉसेस कैरी फॉरवर्ड करने हैं तो आपको रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी है। यस, लॉस रिटर्न का ऑब्जेक्टिव क्या है? लॉसेस कैरी फॉरवर्ड करवाना। और ये कैरी फॉरवर्ड करवाने में हम income tax डिपार्टमेंट को इंटीमेट कर रहे हैं that there is a loss. Practically speaking, आप अगर ऑफिसर्स में बोलेंगे ना मेरे को लॉस रिटर्न भरना है, आपको आपका बॉस करने नहीं देगा। क्योंकि क्या होता है, लॉस रिटर्न जो होते हैं इन पे हमारा एक्सपीरियंस ये है कि सी ए एस एस इनको बाकायदा रेड फ्लैग्स में डालता है कि अगर कोई लॉस क्लेम कर रहा है, राइट, तो पहले चेक करो कि उसको लॉस कैसे आया है। तो ये one of the mandatory aspects में आता है। इसीलिए क्या होता है, लॉस वो करने नहीं देते, बहुत रेयर केस में वो लॉस बुक करते हैं। दूसरी बात, एज अ प्रोफेशनल हम ये भी देखते हैं कि उसने कुछ लोन लिया है, जितना इंटरेस्ट उसका इन-, आ रहा है एटलीस्ट उतना इनकम तो हम मिनिमम में शो करें ही करें, एटलीस्ट उतना तो इनकम हम मिनिमम में शो करें। ऐसा नहीं हो सकता कि एक तरफ तुम इंटरेस्ट दे रहे हो, दूसरी तरफ तुम लॉस बुक कर रहे हो। समझ में आ रही बात? तो उतना हम जरूर ध्यान में रखते हैं, बराबर है। <clears throat> So as per section 80, in order to carry forward the loss, return must be filed on time under section 139(1). बराबर है। दूसरा, following loss shall be carried forward only if loss return is filed on time. A. PGBP, B. Capital gain, C. Owning and maintaining horse races. So following loss shall be carried forward only if the loss return is filed on time.
Loss return time पे ना भरे और तीन जगह कोई और लॉस
क्या
तीन लॉसेस की जगह कोई और लॉस है, और रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किए तो वो क्या रेमेडी तो मतलब।
आ रहा, इसके बाद वाला पॉइंट है। चलो, following loss shall be carried forward. तीन लॉसेस को अगर कैरी फॉरवर्ड करना है तो आपको रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी है। कौन सा लॉस हो गया? पीजीबीपी लॉस, राइट, दूसरा कैपिटल गेन से आने वाला लॉस, और तीसरा loss from owing and owning and maintaining horse races. मैं विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेसेस की बात नहीं कर रहा हूं, owning and maintaining horse races की बात कर रहा हूं, owning and maintaining the horse races. इनसे आने वाला लॉस अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है तो आपको रिटर्न फाइल करने की जरूरत। यस, अच्छा सुनिए, और डीप में चलते हैं। क्या स्पेक्यूलेटिव लॉस के लिए भी सेम प्रोविजन है? क्या स्पेक्यूलेटिव लॉस के लिए भी सेम प्रोविजन है? आपको पता है पीजीबीपी तीन तरीके के होते हैं, एक होता है नॉर्मल, दूसरा होता है स्पेक्यूलेटिव लॉस जो without taking delivery, mostly forward future contracts, और तीसरा होता है स्पेसिफाइड बिजनेस। स्पेसिफाइड बिजनेस मतलब 35 एडी वाला, वो वेयर हाउस, हॉस्पिटल वाला वो। तो क्या हम तीनों पीजीबीपी की बात कर रहे हैं या हम सिर्फ नॉर्मल पीजीबीपी की बात कर रहे हैं? हम एनी पीजीबीपी की बात कर रहे हैं, जिसका मतलब यहाँ पे जो पीजीबीपी वर्ड लिखा है यहाँ पे हम नॉर्मल की भी बात कर रहे हैं, नॉर्मल बिजनेस लॉस की भी बात कर रहे हैं, हम स्पेक्यूलेटिव बिजनेस लॉस की भी बात कर रहे हैं, हम स्पेसिफाइड बिजनेस लॉस की भी बात कर रहे हैं अंडर सेक्शन 35 एडी। क्लियर है मालिक? जब हम कैपिटल गेन की बात कर रहे हैं तो हम दोनों बात कर रहे हैं, हम लॉन्ग टर्म की भी बात कर रहे हैं, हम शॉर्ट टर्म की भी बात कर रहे हैं। क्लियर? इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं। And owing and owning and maintaining horse races तो पॉइंट ही नहीं बनता। अच्छा चलिए sir, yes, what about other losses? मन में ये सवाल उठेगा, अभी हमारे बच्चे के मन में भी सवाल उठा, sir what about other losses? Practically speaking salary में लॉस आता ही नहीं, तो अब एक ही हेड बचता। आईएफओएस में भी लॉस नहीं आता है except the owning and maintaining horse races, we all know, ठीक है। तो सिर्फ एक ही चीज बचती, क्या बचती? House property. Now when it comes to house property and unabsorbed depreciation, if you want to carry forward the loss, loss can be carried forward, but there is no need to file the return on time. मतलब रिटर्न भरना है, मेरी बात समझिएगा, रिटर्न भरना है, लॉस रिटर्न, बट वो रिटर्न लॉस का टाइम पे नहीं भरा तो भी आप उसको क्या कर पाओगे, कैरी फॉरवर्ड कर पाओगे। Further it has also be held in case of unabsorbed depreciation that unabsorbed depreciation is not a loss.
Hence it can be carried forward even when return is not at all filed. वापस से सुनिए, पॉइंट नंबर 1, एचपी का लॉस आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो even when return is not filed on time, पर एचपी लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है तो रिटर्न तो भरना ही है। Unabsorbed depreciation can be carried forward even when the return is not filed at all, because unabsorbed depreciation is not a loss. समझ में आ रही है बात? So HP loss can be carried forward even when ROI not filed under section 139(1). Return time पे नहीं भरा तो भी एचपी लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा, बट कैरी फॉरवर्ड करने के लिए आरओआई इज मस्ट। समझ में आ रही बात? एचपी का लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है, रिटर्न भरना है। This is the most appropriate interpretation of this law. Return तो भरना है, रिटर्न टाइम पे नहीं भरा चल जाएगा, पर रिटर्न तो भरना है। रिटर्न टाइम पे नहीं भरा तो भी एचपी लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा, बट कैरी फॉरवर्ड करने के लिए रिटर्न तो भरना ही है, टाइम पे नहीं भरा चलेगा। Next point, unabsorbed depreciation can be carried forward even when ROI, बोलो बेटा, not filed, क्योंकि unabsorbed depreciation is not a loss. Income tax में अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन का जो ट्रीटमेंट है ये ऑल टुगेदर डिफरेंट है। समझ में आ रही बात? It has got separate treatment under section 32(2। हाँ बेटा, हाँ जी,
तो आपने हमको बताया था कि जो एचपी का लॉस होगा हमें न्यू स्कीम में, तो उसमें जाके एचपी का लॉस का वो हाँ एसओपी में जोड़ना पड़ेगा।
हम्म हम्म एसओपी
तो सपोज आजकल कोई करके आया और न्यू स्कीम में गया तो उसको पुराना छोड़ना पड़ेगा, तो वो जो कैरी फॉरवर्ड का नहीं
अंडरस्टैंड। आपके, आपको अभी नहीं बोला जा रहा कि मैंडेटरी कर, आपके पास आज भी ऑप्शन है, पहले लॉस सेट ऑफ करो और फिर न्यू स्कीम में आओ। ओल्ड स्कीम खत्म नहीं की है तो आप क्या करोगे उस केस में? अगर एचपी का लॉस पड़ा हुआ है तो आप अपने क्लाइंट के लिए क्या करोगे, पहले वो लॉस खत्म कर दोगे ऑप्ट आउट करके, न्यू स्कीम डिफॉल्ट स्कीम से भी ऑप्ट आउट करके आप क्या करोगे, पहले वो लॉस सेट ऑफ करोगे और एचपी लॉस है, कम ऑन, एचपी लॉस किसी भी हेड के अगेंस्ट में सेट ऑफ होता, यस, आप उसको पहले सेट ऑफ करो और फिर न्यू स्कीम में कन्वर्ट करो, कोई तकलीफ नहीं है।
और अगर कर रहे हैं हम लोग न्यू स्कीम में तो वहाँ फर्दर आप जो भी लॉस अब में होंगे वो कैरी होगा, वो आगे कैरी।
वो, वो होता है। हम्म, चलो वापस से 1 2 3 स्टार्ट। सेक्शन 80 बोलता है अगर लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है तो रिटर्न टाइम पे फाइल करना जरूरी है। देन तीन तरीके के लॉस को अगर कैरी फॉरवर्ड करना है रिटर्न टाइम पे ही भरना पड़ेगा। तीन कौन से? PGBP, capital gain, owning and maintaining horse races. HP का लॉस रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो भी आप कैरी फॉरवर्ड कर पाएँगे, पर रिटर्न तो भरना है। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, आप रिटर्न भरो या न भरो। मतलब एक प्रश्न विचारायचा है, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है, विचारू। हाँ
सर, एक क्वेश्चन है आपका, can we carry forward loss return is filed on time? तो अगर मैंने अभी रिटर्न भरा, I am not getting a loss. Revise return में मेरे को पीजीबीपी में लॉस है, तो फिर
हम्म, उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा कैरी फॉरवर्ड का,
तो ओनली इक्विटी में लॉस होगा,
फिर उसका आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा।
बट रिटर्न तो फिर भरना था बाद में रिकैलकुलेशन करके।
अग्रीड है, आप हैंडल करो। एक प्रश्न है विचारू का, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट थोड़ा सा फिर से सुनो। Previous year 21-22 we had a loss of 5 lakh, okay, we had a loss of 5 lakh, we filed ROI, we filed ROI on time, everything perfect. यानी ये लॉस क्या हो गया, कैरी फॉरवर्ड प्रीवियस ईयर 22-23। ये जो लॉस था ये सेट ऑफ नहीं हो पाया, इस साल हमने लॉस रिटर्न नहीं भरा। प्रीवियस ईयर 23-24 में we wish to carry forward, can we do so?
होता है लॉस रिटर्न को बार बार भरने की जरूरत नहीं होती।
Concept समझा सभी को? पहले साल लॉस आया, जिस साल लॉस आया उस साल का रिटर्न मैंने भर दिया, जिस साल लॉस आया मैंने उस साल रिटर्न भर दिया, मेरे को कोई तकलीफ नहीं थी। अगले साल ये लॉस सेट ऑफ नहीं हो पाया बिकॉज ऑफ एनी रीजन, बराबर है, उस साल मैंने रिटर्न भी नहीं भरा। अब मेरे को लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है, आप बताइए क्या मैं ये कैरी फॉरवर्ड कर पाऊँगा, हाँ या ना? Answer is yes. Loss return need to be filed in the year of loss, not every year. The moment आपने एक बार इंटीमेट कर दिया, ये सेंट्रल रिपोजिटरी में चला गया। समझ में आ रही बात? आपको बार बार उसको पिंग करने की जरूरत नहीं। Hello, hi, are you there, replying, why are not replying, बार बार नहीं करने का। एक बार कर दिया, आर यू देयर होगा, रिप्लाई आ जाएगा। समझ में आ रही है बात? So yes, loss can be, बोलो बेटा, carried forward because loss return is required in the, बोलो बेटा, year of loss.
Loss return is required in the year of loss. ठीक है बेटा, ऑब्वियसली वो तो लगेगा ना, लॉस कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, बट जो रिटर्न नहीं फाइल किया, ठीक है, उसका जो उसको इंटरेस्ट पेनल्टी लगना है, फीस लगना है, वो लगेगा ही लगेगा। इज दिस डन मालिक? सॉर्टेड है ये? डन। आ जाओ बेटा, थोड़ा प्रोविजन भी पढ़ लें। If a person, page number 3, if a person wish to carry forward under the head of PGBP, under the head of capital gain, owning and maintaining horse race, they may furnish a return of loss within the prescribed time under 139(1). If loss return is not filed, it is not allowed to carry forward. Loss from house property and unabsorbed depreciation can be carried forward if loss return is not filed on time. Further, unabsorbed depreciation can be carried forward even if no return has been filed, held in CIT versus Haryana Hotels. Held in CIT versus Haryana Hotels. East Asiatic Company का ये held हुआ था। Unabsorbed depreciation can be carried forward even if return is filed after the due date. Yes. <clears throat> Any return which has a loss under any head, the return for the first year of loss which is required to be carried forward is covered under this section. CIT versus Govind Nagar Sugar Mills का केस है, कहता है फर्स्ट ईयर ऑफ लॉस डालना जरूरी है, हर साल लॉस डालना जरूरी नहीं है। तो ये जो हम प्रोविजन पढ़ रहे हैं, these are based on this case law. एक भी केस लॉ याद मत रखना इस पूरे प्रोविजन में। क्लियर है मालिक? लॉस रिटर्न क्लियर है 100%? चलो जी नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। बीलेटेड रिटर्न। जैसा बीलेटेड हैप्पी बर्थडे होता है वैसा बीलेटेड रिटर्न भी होता है। यस और नो? याद रखने का सिंपल तरीका, क्योंकि सबसेक्शन है यहाँ पे पूरे के पूरे सबसेक्शन को याद रखने का सिंपल तरीका, जब आप चार कंधों पे जाएँ आप लेट हो गए। जब आप कितने कंधों पे जाएँ, जब आप चा-, देखिए कोई लॉजिक नहीं है, बट हाँ याद रख सकते हैं तो क्या बुरा है इसमें, राइट। तो ये जब चार कंधों पे जाएँ, जब आप क्या हो गए, बीलेटेड रिटर्न। अब जरा समझिए इसमें चेंज आ चुका है, पिछले सालों ही चेंज आया, बीलेटेड रिटर्न, राइट। हो सकता है रिटर्न फाइलिंग ड्यू डेट के ऊपर आपके पास टाइम नहीं मिला हो, राइट, आपकी जादू सॉरी बाबू सोना जादू टोना ने आपको ना छोड़ा हो और उस चक्कर में आप रिटर्न नहीं भर पाए हो, किसी भी गुड रीजन की वजह से आप बीलेटेड रिटर्न भर सकते हैं। कब तक भर सकते हैं? By 3 months prior to the end of assessment year. आप लोग जब इंटर में थे शायद ये लॉ था by the end of assessment year, अब ये लॉ हो चुका है 3 months prior to the end of assessment year. Come on वापस से, 3 months prior to the end of assessment year और before completion of assessment whichever is earlier. वापस से सुनिएगा, अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया within the due date under 139(1 और नोटिस अंडर 142(1, एक मिनट, नोटिस अंडर 142(1, 142(1 क्या था याद आ रहा है? एओ आपको बोल सकता है बेटा रिटर्न भर, 142(1) 1 की बात चल रही है, return in response to notice. Yes, तो आपने रिटर्न टाइम पे नहीं भरा या एओ ने जिस टाइम पे रिटर्न भरने बोला था आप वो नहीं भर पाए, कोई बात नहीं, आप बिलेटेड रिटर्न भर पाएँगे। बिलेटेड रिटर्न भर पाएँगे, कब तक भर पाएँगे? 3 months prior to the end of assessment year और before completion of assessment, whichever is earlier. Yes, 3 months prior to the end of assessment year. एक minute, 3 months prior to the end of assessment year मतलब हम 31 December of the assessment year की बात कर रहे हैं। 31 दिसंबर से पहले आपको कंप्लीट करना है और before completion of assessment, whichever is earlier. Assessment complete हो या तो 31 दिसंबर पहले आए, whichever is earlier. Stop. 234 में फीस पहले हुआ करती थी 5000 और 10,000। 10,000 कब थी? जब रिटर्न आप दिसंबर के बाद भरे। अब बिलेटेड रिटर्न का टाइम भी कहाँ लाके रख दिया? दिसंबर। इसलिए वो 10,000 का प्रोविजन ही कट कर दिया और फीस अब सिर्फ 5,000 है, क्योंकि आप दिसंबर के बाद रिटर्न ही नहीं भर सकते टेक्निकली। समझ में आ रही बात? That is a pure logic कि वो 10,000 का प्रोविजन क्यों हटाया फीस से। समझ में आई बात? चलो वापस से <clears throat> बोलो, बोलो जल्दी से। If any person who has not furnished return within the time allowed under 139(1) or 142(1 may furnish the belated return by 3 months prior to the end of assessment year or before completion of assessment, whichever is earlier. आप ये रिटर्न भर सकते हैं, ठीक है। बताइए, क्या एक लॉस रिटर्न बिलेटेड रिटर्न हो सकता है? नेवर, क्योंकि अगर आपको लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है, return has to be filed on time. So a loss return can never be belated return. Hello, a loss return can never be belated return. Further बताइए, सोच के देखिएगा, अगर मैं बिलेटेड रिटर्न फाइल कराऊं, गिवन एन ऑप्शन, विजय तू मेरी उधारी 31 जुलाई को निपटा, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, तू 31 दिसंबर को भी देगा तो मेरे को कोई तकलीफ नहीं है। गिवन एन ऑप्शन, अगर आपको उधारी चुकाने बोला जाए, आप जुलाई में चुकाना चाहेंगे या दिसंबर में चुकाना चाहेंगे? दिसंबर। अब लॉ मेकर ये नहीं देख रहा होगा कि गिवन अ चांस 31 जुलाई को रिटर्न भर या दिसंबर को रिटर्न भर, everybody will file in December only. So what are the consequences of loss return? सोच के देखो। Sorry, what are the consequences of belated return? First, don't you think there will be 234A? Not filing का आपको क्या लगेगा? इंटरेस्ट। दूसरा, लॉस क्या नहीं हो सकता? कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकता।
234F का फीस लगेगा। तो लेट आओगे कुछ तो सजा मिलेगी, पर हाँ हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं। हम आपको क्या दे रहे हैं? ऑप्शन जरूर दे रहे हैं। सर आपके मन में एक और सवाल उठना चाहिए, सवाल ये है, सवाल भी मैं ही बताता हूं आपको। आपका सवाल ये होना चाहिए कि सर फिर फीस इंटरेस्ट भरने से अच्छा तो आदमी रिटर्न ही ना भरे। आपने रिटर्न नहीं भरा और बाद में चल के डिपार्टमेंट का इंक्वायरी हुआ तो अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग की पेनल्टी है 200% तक की, वो कौन भरेगा? उससे बेटर तो तुम क्या कर लो, इंटरेस्ट भर लो, फीस भर लो। इसी से एक और सवाल आया है, is interest payment an expenditure? Is fees payment an expenditure for a business? Yes. Journal entry pass करो दोनों की। PNL account debit to cash bank, सीधा कॉन्ट्रा एंट्री मार रहे हैं अपन, ठीक है। Fees account, profit and loss account debit to cash bank, सीधा कॉन्ट्रा एंट्री मारा हमने अकाउंटिंग पर्पस के लिए, ठीक है। यानी आना दोनों भी पीएनएल में है। पीजीबीपी कंप्यूट करते वक्त fees paid in income tax and interest paid in income tax का डिडक्शन मिलना चाहिए क्या? क्यों क्यों नहीं मिलना चाहिए?
वो ब्रीच ऑफ लॉ में नहीं मिलेगा।
परफेक्ट, याद आ रहा है क्या? टी ए कुरैशी जजमेंट, इनकम तो हमने ले लिए थे, लेकिन इससे related expenditure which is a breach of law वो अलाउड नहीं है। तो यहां हमने इसको पीजीबीपी से भी लिंक किया कि भाई साहब हाँ नो डाउट आप इंटरेस्ट और फीस भरेंगे बिलेटेड के केस में, पर इसका डिडक्शन पीजीबीपी में मिलने वाला नहीं है। चलो वापस से रिकॉल करते हैं, कब तक बिलेटेड रिटर्न भरा जा सकता है? रिवीजन नंबर 3, कब तक के भरा जा सकता है belated return? 3 months prior to the end of assessment year और before completion of assessment, whichever is earlier. What are the consequences of belated return? 3 consequences. Interest लगेगा, लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा, फीस लगेगा। सेंसिबल? अच्छा जी, can a belated return be revise? <coughs> क्या लगता है, can a belated return be revise? हाँ या हाँ? Answer is yes, belated return can be revise. एक जमाना था जब बिलेटेड रिटर्न रिवाइज नहीं हो पाता था, बट बाद में इसे अमेंड किया गया था। Now belated return can also be revise, so belated return can be revise. Clear है मालिक?
Sir, तो law can not be set off in terms of belated return का एक्सेप्शन हमारा है।
एक्सेप्शन तो हमने वहीं लिख दिया ना, वहीं, हाँ, यहाँ आके वापस क्यों लिखेंगे ना, एक्सेप्शन वहां पे भी है, यहाँ पे भी है। यस, चलो आओ लिखो 139.4। तुम्हारे शॉर्ट नोट्स आज ही बना दो, तुम्हें कोई शॉर्ट नोट्स की जरूरत नहीं, विज्जू सर के चार्ट की भी नहीं। Exam के दिन के लिए सीधा सीधा, हाँ, if ROI not filed on time under section 139.1 और 142.1, then Belated return can be filed 3 months prior to the end of assessment year or before completion of assessment. <coughs> Whichever is earlier. Done है। एक सवाल है मेरा, बताइए, मेरा प्रीवियस ईयर 22-23 है, हम्म, 139(1 के हिसाब से ड्यू डेट क्या बन रही है? क्या मैं कह सकता हूँ 31 जुलाई या 31 अक्टूबर या 31 नवंबर, सॉरी 30 नवंबर, एवरीबॉडी यस। 139(4 के हिसाब से ड्यू डेट क्या बनेगी? 31 दिसंबर। सॉर्टेड है? 2023, 2023, पक्की बात। <clears throat> चलो जी, यानी आपको नहीं लगता बीलेटेड रिटर्न को फाइल करने का जो टाइम लिमिट है वो सरकार ने रिड्यूस कर दिया? यस बिल्कुल। पहले क्या होता था, मार्च तक के टाइम लिमिट था, अब आपके पास गलती सुधारने के लिए मार्च तक का टाइम नहीं है। साथ ही साथ में लिखिए कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? 234A का क्या लगेगा? इंटरेस्ट। हाँ, 234F का क्या लगेगा? Fees,
Loss can not be carried.
Loss can't be carried forward.
सर जी डन? हाँ, बिलेटेड रिटर्न। आइए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, revise return. Cut copy paste, time limit is same. Yes, time limit is same, but I want to deal with you on certain points. Revise return, ठीक है, पहले प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स पे डील करेंगे। 139.5, पहले प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स पे डील करेंगे। बोलो मेरे भाई, एक रिटर्न कितने बार रिवाइज हो सकता है? Unlimited within the time allowed, so you can revise any number of time within time limit. But hidden point, the moment आपने दो बार से ज्यादा रिवाइज किया, रेड फ्लैग में आ जाएंगे आप, क्लियर कट, ठीक है, <clears throat> बराबर। बताइए, आपका जो क्वेश्चन था वो यहां आने वाला था। पहले प्रॉफिट का रिटर्न भरा हम लोगों ने, बाद में लॉस का रिटर्न भरा। पर मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा अमेंड करूं, सुनो, जो आपने फर्स्ट आरओआई भरा था ये था प्रॉफिट, जो आपने सेकेंड आरओआई भरा जिसको हम कह रहे हैं रिवाइज, ठीक है, इसमें आपने लॉस भी दिखा दिया और अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन भी दिखा दिया। नाउ टेल मी व्हाट। वैसे आपको पता है बेटा, 2013 ca final का क्वेश्चन है जो आपने पूछा है। This is a practical aspect which has been asked in CA final in 2013. बोलो, will your answer be same? Can I say with respect to loss there will be no carry forward? With respect to unabsorbed depreciation there will be carry forward? क्योंकि अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन का तो कोई लेन देन ही नहीं है, रिटर्न भरो या नहीं भरो उससे कोई लेन देन नहीं है। समझ में आ रही बात? तो ये जो लॉस है वो कैरी फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा, पर अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन के लिए कहीं रोक नहीं लगाई गई है, आंसर में भी ये चीज अप्रूव की गई है, कहीं कोई तकलीफ नहीं है जी।
आपने रिटर्न भरा था ना फर्स्ट वाला, उसमें प्रॉफिट दिखाया, फिर रिवाइज किया रिटर्न, और अब उसको लॉस है तो वो कैरी फॉरवर्ड क्यों नहीं हो सकता?
हम्म,
विद इन टाइम ही उसका ओरिजिनल रिटर्न।
पर लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना है, दो सेक्शन को कंबाइन पढ़ना बेटा, लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना है तो रिटर्न काय में भरना चाहिए था? विद इन टाइम भरना चाहिए था। तो लॉस रिटर्न रिवाइज हो सकता है क्या? लॉस रिटर्न रिवाइज हो सकता है, पर आपने अगर पहले ही लॉस क्लेम नहीं किया ओरिजिनल रिटर्न में तो बाद में क्लेम नहीं हो पाएगा ना।
सर उसका ये नहीं होगा कि आपने टाइम पे रिटर्न भरा तो ऐसा नहीं कि रिवाइज में लॉस दे सकते।
जो टाइम पे रिटर्न भरा उसमें लॉस होगा तो ही कैरी फॉरवर्ड होगा, ऐसे है बस।
Obviously that has to be like that only ना, नहीं तो लोग क्या करेंगे, रिवाइज के टाइम पे आप लॉस क्लेम करोगे। लॉ इज वेरी क्लियर ना, दोनों को अगर कंबाइंड रीड किया जाए तो उसमें क्या होता है कि भैया पीजीबी पे लॉस कैरी फॉरवर्ड करना है, रिटर्न आपको टाइम पे भरना जरूरी है। आपने पहले प्रॉफिट दिखा दिया और बाद में आके आप लॉस कैरी फॉरवर्ड करना चाह रहे हो, right now that's a subjective interpretation, but practically ये होगा नहीं। That's a subjective interpretation but practically ये होगा नहीं। यस <coughs> बताइए सर।
सर अगर उसने लॉस वो किया, कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता, लेकिन उसका पहले प्रॉफिट था, तो अब उसने कुछ tax भरा होगा तो क्या वो रिफंड होगा?
He may apply, he may apply, he may apply for the refund. Yes, आइए, a return filed under section 139(1 और 139(4 रेगुलर रिटर्न, बोलो revise return, can be revised 3 months prior to the end of assessment year or before completion of assessment, whichever is earlier. <coughs> Is this done? हाँ जी। अब एक बात बताइए, यहाँ जो बिफोर कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट बोला जा रहा है, रिटर्न नहीं भरने पे, रिटर्न टाइम पे नहीं भरने पे, डोंट यू थिंक यहाँ पे जो असेसमेंट का मीनिंग है वो बजा है बेस्ट जजमेंट असेसमेंट? क्योंकि द मोमेंट आपने क्या नहीं किया, सपोज बीलेटेड रिटर्न हो गया, तो एओ पॉसिबिलिटी है ना कि डायरेक्ट कहाँ पहुँच जाए, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट में। खैर इसको फिर से एक बार बेस्ट जजमेंट में देखेंगे। If a person having furnished return discovered any error or omission, yes, यहां लिखिए, Revise return can be done in a case where error or omission is found. बराबर है। चलिए, इस एस्पेक्ट में इसका एक और स्कूल ऑफ थॉट है, मैं आपको अभी अपफ्रंट क्लियर कर दूँ। इसका एक और स्कूल ऑफ थॉट है कि अगर ये रिटर्न टाइम पे भरा है तो फिर ये रिटर्न को आप क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, क्योंकि ये रिटर्न टाइम पे भरा है। तो इसका अनदर स्कूल ऑफ थॉट ये भी है कि ये भी हो सकता है, बट जनरली, जनरली ना ऑफिस की ये प्रैक्टिस है ना इसे एक्सेप्ट किया जाता है, बट ये एक स्कूल ऑफ थॉट है विच इज डिबेटेबल। समझ में आ रही है बात? चलिए, सो अगर आप देखेंगे आपके पास कोई एरर, ओमिशन या रॉन्ग स्टेटमेंट होना चाहिए। The worst part is there is no clarity what do you mean by error, what do you mean by wrong statement. जिसके चक्कर में होता क्या है, ऑफिस इसका एक डिसएडवांटेज लेता है, एंड तक के फोन करते रहते हैं, भाई डेटा दे दे, डेटा दे दे, डेटा दे दे, डेटा देता नहीं। होता क्या है, ही सिंपली फाइल द रिटर्न, पांच पिछले साल का उठा पांच परसेंट ऐड कर रिटर्न फाइल कर दे, बाद में क्या करते बैठते उसको रिवाइज करते बैठते। अच्छा सर, ओरिजिनल रिटर्न भी भरा है, रिवाइज रिटर्न भी भरा है, असेसमेंट के लिए क्या उठाया जाएगा? Revise return, step in the shoes of original return, revise return step in the shoes of original return. Done. वो बहुत बढ़िया, चलो रिवाइज विथ मी, एडिशंस तो हुए हैं, रिवाइज विथ मी। बोल मेरे बच्चे, 139 double A, 139 A, 139 mandatory return, 139 1
Due date of
due date of filing return, 139 3 Loss return 139.4, 139.5, rank में आना है, 5 बार रिवाइज कर। याद कैसे रखोगे? रैंक में आना है, 5 बार रिवाइज कर। 234A कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा नहीं है, याद रखना। 234F फीस, अ, 139B
बकवास,
टीआरपी, बकवास नहीं बोलने का, याद रखने का था उसे। 139 1C exemption from filing ROI, 139 1A bulk return, OAI, 272A penalty 10,000 रुपए, नॉन कंप्लायंस ऑफ पैन और रॉन्ग कोटिंग ऑफ पैन। तो कहाँ तक पहुँच गए बेटा? 5 10 13 सेक्शंस इस चैप्टर के अंदर में आ गए हम लोग, पर पिक्चर अभी बाकी है। वैसे मैं आपको ये भी बोल सकता था 139 4A, 139 4B, ऐसे भी अलग है ना, याद है? A charitable trust, B political party, one thirty nine, one thirty nine four C सारे एग्जाम्पशन 10 वाले, 139 4D सेक्शन 35 में कवर होने वाले, 139 4E बिजनेस ट्रस्ट वाले, 139 4F इन्वेस्टमेंट फंड वाले। मैं आपको डरा रहा हूं? मैं कुछ नहीं डरा रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि लॉजिकली हम 20 सेक्शन पे पहुंच गए, पर मैं आपको सिर्फ यही बता रहा हूं कि हम कितने पे हैं, 13 पे। <laughs> income tax कितने सेक्शन है बेटा? 298। इस चैप्टर में कितने थे? 2, 139 एंड 140। <laughs> इस सेक्शन में कितने हैं? 2, वन, वन थर्टी नाइन, फोर्टी। हम बस वही काम कर रहे हैं, बट बा-, आगे जाके क्या करते हैं? सर रिटर्न फाइलिंग की फीस कितनी है? सर रिटर्न फाइलिंग की फीस 500 रुपये ही है। क्लाइंट आ जाता, रिटर्न फाइलिंग फीस 500, कंसल्टेंसी फीस 2500, अकाउंटिंग का फीस 3000 प्लस जीएसटी। हम भी यही करते हैं, बाद में हम इसको ऐसे रिकवर करते हैं। समझ में आ रहा है? देयर इज अ मोटिवेशन कि तुम बोलोगे कुछ, करोगे कुछ, तो मोटिवेशन है। समझ में आया? <coughs> बोलो भाई साहब। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग मालिक कहां पे? डिफेक्टिव रिटर्न पे। Now understand this section is of no use right now. पूछो कैसे? This section are of no use right now. पूछो कैसे? टेक्निकली डिफेक्टिव रिटर्न अब होते ही नहीं, because of the advent of technology and software which are available. अब रिटर्न डिफेक्टिव होते ही नहीं।
राइट। पहले ऐसा था, या फिर भी अभी भी ऐसा ऑप्शन ओपन रखा है, if there is a defect in a return, मतलब कोई कॉलम्स मैच नहीं कर रहा है, कोई कॉलम खाली रह गया है, कोई अनेक्सचर फिल करना बाकी रह गया है, कोई डिटेल आपने मैंडेटरीली देनी थी वो आपने नहीं दी, तो हम इसको क्या मानते थे, डिफेक्टिव रिटर्न मानते थे। अब डिफेक्टिव रिटर्न में होता ऐसा था कि एओ आपको इंटीमेट करता था और 15 दिन का समय देता था कि इस डिफेक्ट को आप क्या कर लो, रेक्टिफाई। अगर आपने रेक्टिफाई कर लिया तो ये रिटर्न को हम वैलिड रिटर्न बोलते थे, और अगर आपने रेक्टिफाई नहीं किया तो ये रिटर्न को हम क्या बोलते थे, इनवैलिड रिटर्न। अब लॉ यही था, बट अब लॉजिकली ये होता ही नहीं, but provision as it is रखी हुई है कि एओ आपको क्या करेगा, डिफेक्ट को कम्युनिकेट करेगा, 15 दिन का समय देगा, आपने वेरी रेक्टिफाई कर लिया, valid return, otherwise invalid return. But अब ये होता नहीं है क्योंकि सॉफ्टवेयर में अगर आपने एक भी डिटेल फिल नहीं करी जो मैंडेटरी कॉलम्स में आती है, वो पॉपअप दे देता है और आपको आगे बढ़ने ही नहीं देता। So if AO found any defect in the return filed, he shall communicate such defect. Yes, defect is rectified within 15 days or extended period, valid, <coughs> otherwise invalid. ठीक है। हम्म, वो पहले यहां आ जाओ। अगेन एक और सेक्शन जिसको हम रजिस्टर में लिखेंगे नहीं, who shall verify the return. इस सेक्शन को लाने के पीछे का ऑब्जेक्टिव था, Exam पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल भी काम का नहीं, सुनना। इस सेक्शन को लाने के पीछे कुछ ऑब्जेक्टिव था। पहले क्या होता था, लोग रिटर्न भरते थे, रिटर्न में जहां गलती हो जाती थी, बराबर है, income tax department under reporting miss reporting की पेनल्टी लगाता था। असेसी बोलता था ये मेरा रिटर्न है ही नहीं। ये बोलता था अरे कैसी बातें कर रहे हो, तुमने तो सबमिट किया है ये रिटर्न। सर कहां, किसने आपको ये डिटेल दी, मेरी ये डिटेल है ही नहीं। अरे कैसी बातें कर रहे हो, तुम्हारे तरफ से तो सबमिट हुआ है, मेरा साइन बताइए सर किधर है। अगर कोई भी चीज मैं दे रहा हूं तो एक्नॉलेज कर रहा हूं तो मैं साइन तो करूंगा ना कि above given details are my details and I accept all the information which is given to the fair view to the best of my knowledge and beliefs. कहां है मेरा साइन? income tax डिपार्टमेंट को समझ में आया लोग हो गए बड़े चालाक। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक सेक्शन लाया बाकायदा, सेक्शन 140, कि आपको अब रिटर्न को क्या करना पड़ेगा, वेरीफाई। और इसमें भी और प्रोविजन ऐड होती गई, इंडिविजुअल का रिटर्न कौन भरेगा, खुद, फिर वो इंडिया में नहीं है तो कौन भरेगा, यू नो रिप्रेजेंटेटिव असेसी, वो माइनर है तो कौन भरेगा, गार्डियन, ल्यूनाटिक है तो कौन करेगा, लीगल रिप्रेजेंटेटिव। ऐसा पूरा प्रोविजन बनाया। समय बदला, वक्त बदला, वो बदले, हम बदले, बराबर है। और फिर क्या हुआ, फिर एक समय आया जब रिटर्न को साइन करके आपको क्या करना था, ऑनलाइन भर दो पूरा, निकालो, साइन करो, सीपीसी बैंगलोर भेजो, सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर बैंगलोर भेजो। फिर वक्त बदला, समय बदला, वो भी भेजना हम लोगों ने बंद कर दिया। फिर डीएससी अटैच करना चालू किया। अब तो डीएससी भी नहीं लगता, आधार या ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू आप क्या कर देते हो, वेरीफाई कर देते हो ओटीपी बेस्ड ट्रांजैक्शन से। तो सेंसिबली आज इस सेक्शन को पढ़ना है, पर ना आपको एग्जामिनर इस पे क्वेश्चन पूछेगा, ना आपने दिमाग लगाना, आप बिंदास इसको अवॉइड कर सकते हैं। कौन भैया रिटर्न भरेगा?
Who will file the return? सबसे पहले असेसी हिमसेल्फ। अगर असेसी एब्सेंट है इंडिया से तो कोई भी पर्सन जो क्या है बेटा ऑथराइज्ड। एचयूएफ के केस में कर्ता, कर्ता एब्सेंट है तो कोई भी एडल्ट मेंबर। कंपनी के केस में एमडी, एमडी नहीं है तो एनी अदर डायरेक्टर और any other person as may be prescribe by company. Yes, क्योंकि क्या होता है कंपनी के केस में कई बार ऐसा होता है मैनेजर इंडिया, बराबर है, तो उसको भी क्या किया जा सकता है, लेटर ऑफ अथॉरिटी दी जा सकती है। Company not resident in India, जो व्यक्ति पावर ऑफ अटर्नी होल्ड कर रहा है वो रिटर्न को क्या करेगा, साइन करेगा। लिक्विडेशन में है तो लिक्विडेटर, और अगर गवर्नमेंट मैनेजमेंट टेक ओवर कर चुका है तो principal officer will sign the return. LLP के केस में डेजिग्नेटेड पार्टनर, डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं है तो उस केस में एनी अदर पार्टनर और person as may be prescribe. Local authority, principal officer, political party, CEO of political party, AOP, कोई भी member, other person who is competent to sign. अगर इंसॉल्वेंसी में आपका केस ऑलरेडी चल रहा है तो जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल अपॉइंट किया गया है वो आपका रिटर्न क्या करेगा, साइन करेगा। क्लियर है मालिक? चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आते हैं हम इस चैप्टर के 100% आने वाले कंसेप्ट पे, अपडेटेड रिटर्न। मैंने लास्ट बैच में भी सीना ठोक के बोला था बेटा अपडेटेड रिटर्न Exam में आएगा, आया। अब भी बोल रहा हूं आएगा, आएगा ही। ठीक है, अपडेटेड रिटर्न मतलब आप मान के चलो कि आपको रिटर्न में अगर कुछ पूछेगा तो वो यही पूछेगा, बाकी कुछ पूछने वाला नहीं है, क्योंकि एग्जामिनर इसके पहले सारे कॉन्सेप्ट क्या कर चुका है, घोल के पी चुका है, बराबर है। आपको मेरा क्वेश्चन बैंक भी दिखेगा, उसके अंदर में भी अपडेटेड रिटर्न पे क्वेश्चन दिख जाएगा। हम्म, अब ये अपडेटेड रिटर्न का कॉन्सेप्ट क्या है और इसको लाया क्यों गया, इसके पीछे की हिस्ट्री क्या है। अगर हम बात करें अपडेटेड रिटर्न की, राइट, ये सेक्शन है सेक्शन 139 8A, बराबर है, हम इसको 8A लिखते हैं स्पेसिफिकली, लेकिन टाइम लिमिट जो लिखा है वो 8A में लिखा है, हम इसको 139 8 से क्लासीफाई करते हैं, 8 8A दोनों ऐसे लिखते हैं। सो 139 8 की बात करें अपडेटेड रिटर्न, इसके लिए एक सेपरेट आईटीआर आया कॉल्ड एज आईटीआर यू, जिसमें आप अपडेटेड रिटर्न कर सकते हैं। लाने की जरूरत क्यों पड़ी, देखिए क्या है, बिलेटेड रिटर्न का टाइम जो था ये कम कर दिया, बट असेस बहुत सारे केसेस income tax डिपार्टमेंट में ऑलरेडी पेंडिंग चल रहे हैं जो पेनल्टी से माफी के लिए चल रहे हैं। अब असेसी क्या बोलता था, सर मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था। मैक्सिमम लोग माफी किस बारे में मांगते हैं, सर मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था। हर 4 से 5 साल में income tax डिपार्टमेंट को इनकम डिस्क्लोजर स्कीम लानी पड़ती है। इनकम डिस्क्लोजर स्कीम के तहत सरकार क्या बोलती है कि भैया आप 25%, 30%, 40% व्हाटएवर परसेंटेज आता है आप इतना पे कर दो, आप पे हम असेसमेंट नहीं लगाएँगे, कुछ नहीं लगाएँगे, अपनी सारी पुरानी इनकम को क्या कर दो, डिस्क्लोज कर दो।
कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं बार बार इनकम डिस्क्लोजर स्कीम लेके आओ हर चार साल के अंदर में, फिर हर चार साल में इनकम डिस्क्लोजर स्कीम नहीं लेके आ रहे तो ये पेनल्टी लगाते हैं। पेनल्टी लगाने के बाद वो जाता है, बोलता है सर मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था, मेरे को माफ कर दो, मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था। अब इसमें होता क्या है, असेसी बोलता है मेरे को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली मेरा tax वापस भरने की, income tax डिपार्टमेंट बोलता है मेरे को मालूम है तू कल्प्रिट है। अब ऐसे केस में income tax डिपार्टमेंट को एक और तकलीफ, हर चार साल के अंदर में क्या लेके आओ, इनकम डिस्क्लोजर स्कीम लेकर के आओ। इन सबको बाजू करते हुए एक मीडियोकर वे लाया। ध्यान से समझे, जब दो बुरे चुनने हैं ना तो एटलीस्ट वो बुरा चुनो जिसमें लॉस कम हो, सिंपल है। अब income tax डिपार्टमेंट ने क्या किया, आपको अपॉर्चुनिटी दे दी, आपको बोला कि भैया हम एक कॉन्सेप्ट लेकर के आ रहे हैं, अपडेटेड रिटर्न का कॉन्सेप्ट, जिसके तहत आप उस पर्टिकुलर असेसमेंट ईयर से रिलेटेड अपनी जो इनकम है उसको अपडेट कर सकते हो। मेरे वर्ड को प्लीज ध्यान से सुने, आप उस ईयर से रिलेटेड अपनी इनकम को अपडेट कर सकते हो, आप उस ईयर से रिलेटेड अपनी इनकम को अपडेट कर सकते हो। मतलब updated return can not be loss return, it has to be income return. आप अपडेटेड रिटर्न लॉस नहीं कर सकते। पहले इनकम दिखाया, अपडेटेड रिटर्न लॉस दिखाया, नहीं पॉसिबल। पहले लॉस दिखाया, अपडेटेड रिटर्न लॉस दिखाया, नहीं पॉसिबल। पहले लॉस दिखाया, अपडेटेड रिटर्न इनकम दिखाया, पॉसिबल। समझ में आ रहा है? वापस से सुनो, ध्यान नहीं था तुम्हारा, समझा तुमको? ऐसे कैसे समझा? बोलो नहीं समझा, मैं वापस बताएगा। पहले लॉस दिखाया, फिर लॉस दिखाया अपडेटेड में, चलेगा नहीं चलेगा? अपडेटेड में लॉस दिखाने का ही नहीं, आना है इनकम के साथ आने का। समझ में आ रही बात? लॉस के साथ नहीं आने का। पहले इनकम दिखाया फिर लॉस दिखाया, नहीं चलेगा। पहले लॉस दिखाया अब इनकम दिखा रहे हो, चलेगा। समझ में आ रही बात? So updated return has always be, always must be, बोलो बेटा, इनकम रिटर्न। ठीक है, अपडेटेड रिटर्न करने के लिए आपको टाइम दिया गया है two years from the end of relevant assessment year. तो जिस असेसमेंट ईयर से रिलेटेड आप अपनी इनकम को अपडेट करना चाहते हैं, आप दो साल के अंदर ही क्या करेंगे, अपडेट करेंगे। आप दो साल के अंदर ही क्या करेंगे, अपडेट करेंगे। अपडेटेड रिटर्न फाइल किया जा सकता है irrespective of the fact that आपने पहले रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। Updated return can be filed irrespective of the fact that आपने उस ईयर के लिए रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। टेक्निकली अपडेटेड रिटर्न कोई भी आदमी भरेगा क्यों? In order to save himself from under reporting, misreporting penalty. क्योंकि होगा क्या, देखिए, एक बार असेसमेंट लग गई, असेसमेंट लगने के बाद वहाँ कोई उस ईयर से रिलेटेड इनकम मिल गई तो होता क्या है, अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग की पेनल्टी लगती है, फॉल्स इंफॉर्मेशन की पेनल्टी लगती है, wrong keeping of books accounts की पेनल्टी लग जाती है। मतलब सिर्फ एक पेनल्टी नहीं लगती, मल्टीपल पेनल्टीज एक साथ लगती है, प्लस प्रोसिक्यूशन चिपक के आता है।
प्रोसिक्यूशन, जेल, प्रोसिक्यूशन चिपक के आता है वो अलग। इन सबसे सेव करने के लिए income tax, फिर वो जाकर के बाद में क्या होता है, गिड़गिड़ाता है, मेरे पे ये पेनल्टी मत लगाओ, मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था, वो गलती से छूट गया था, वो जो सीए था मैंने रखा था वो काम ढंग से नहीं कर रहा था, देखो मैंने सीए बदल दिया, वो अकाउंटेंट में ही अक्कल नहीं थी, उसने डेटा सही तरीके से नहीं दिया। वो आदमी हर एक के ऊपर ढकलने की कोशिश करता है। income tax डिपार्टमेंट ने मीडियोकर वे निकाल दिया, बोल दिया बेटा मैंने तेरे को दो साल बाद भी ऑप्शन दिया था, अपनी उस साल की इनकम को मैच कर, तेरे को तो समझना था दो साल बाद कर देता था। Voluntary compliance, updated return is a voluntary compliance. उसने असेसमेंट किया तो नोटिस आएगा, अंडरस्टैंड। अपडेटेड रिटर्न के लिए वो आपको नोटिस क्यों भेजेंगे? ये आपको ऑप्शन दिया जा रहा है that you have option, you can file an updated return.
Sir अगर आज असेसमेंट ईयर है, दो साल तक उसने आपको टाइम दिया है, उसने यहाँ पे जो असेसमेंट किया वो ही चार साल बाद किया, तो अब वो सिर्फ आखिरी दो साल का अपडेट कर सकते हैं ना अपनी, मतलब उसमें तो ये सारी पेनल्टीज लगा
एक मिनट बेटा, तू ये बोल रही है कि प्रीवियस ईयर नाइनटीन, सॉरी, प्रीवियस ईयर 21-22, इसका अपडेटेड रिटर्न कब तक भरा जा सकता है? Thirty first March, sorry, assessment year 22-23, बराबर है थर्टी फर्स्ट मार्च 2025। हाँ अब बोल,
उसने अगर, उसने अगर असेसमेंट ही छब्बीस में किया
असेसमेंट ही 2026 में किया,
तो फिर हम बाईस तेईस इक्कीस बाईस की रिटर्न को वो नहीं कर सकते ना,
अपडेटेड नहीं कर सकते ऐसा?
अपडेटेड नहीं कर सकते।
हाँ, यह नहीं कर पाओगे आप,
तो मतलब अगर दो साल के पीछे से लगा तो फिर जो पेनल्टीज आपने बोली वो सारी लगेगी।
सब कुछ एक साथ आ जाएगा।
हाँ, और अगर विद इन टू इयर्स है तो फिर हम उसको अपडेटेड रिटर्न करा सकते हैं।
बिल्कुल विद इन 2 इयर्स आप अपडेटेड रिटर्न भर पाओगे। आपने इन 2 साल में अपडेटेड रिटर्न नहीं भरा, मान लो असेसमेंट ही 2026 में कर रहा है, तब अपडेटेड रिटर्न नहीं भर पाएँगे आप, तब पूरी पेनल्टी ये वो जितनी भी है सब लगेगी।
तो मतलब विद इन टू इयर्स थोड़ा सा वो दे
तो विद इन 2 इयर्स आपके पास टाइम है, आपको जो करना है विद इन 2 इयर्स में एक बार वापस से देख लो, पर 2 साल के बाद हम पेनल्टी लगाएँगे ही लगाएँगे, फिर जाके ना आपको माफी देंगे। अब कमिश्नर भी देखेगा, भैया मैं तेरे को माफी नहीं दे सकता, तेरे को 2 साल बाद मैंने टाइम दिया था, तू वापस से उस साल को क्या कर ले, अपनी गलती सुधार ले लाइफ में। चलो जी, <coughs> updated return can be filed irrespective of the fact that आपने उस साल का रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। विच मीन्स मान के चलिए आपने 21-22 का रिटर्न ही नहीं भरा, क्या अपडेटेड रिटर्न भरा जा सकता है? यस। आपने रिटर्न भरा था, क्या अपडेटेड रिटर्न भरा जा सकता है? यस। आपका रिटर्न बीलेटेड था, क्या अपडेटेड भरा जा सकता है? यस। आपका रिटर्न रिवाइज रिटर्न था, क्या अपडेटेड रिटर्न भरा जा सकता है? Yes. Irrespective of the fact that आपने उस साल में रिटर्न भरा या नहीं भरा। समझ में आ रही है बात सभी को? हाँ या ना? राइट। अच्छा जी सर, <clears throat> चलो जल्दी से देखते हैं। अपडेटेड रिटर्न, क्या हर केस में अपडेटेड रिटर्न सबमिट हो पाएगा? आंसर इज नो। इन्होंने एक्सेप्शन की लिस्ट दी है 10 आइटम की, इन 10 केसेस में अपडेटेड रिटर्न नहीं भर सकते। आपको क्वेश्चन इधर ही आएगा, आपको जो क्वेश्चन आएगा वो इधर ही आएगा कि कौन-कौन से केसेस में अपडेटेड रिटर्न नहीं भर सकते। समझ में आई बात? द गुड पार्ट इज आपको पता है क्वेश्चन कहाँ आएगा, द बैड पार्ट इज ये 10 के आइटम याद रखने हैं। आओ इधर वापस से चलते हैं। हम्म, रिवीजन नंबर 3 पूरो बेटा। <coughs> हम्म, any person, any person, any person, any person, any person, any person, any person may furnish an updated return, may, may, may furnish, उसकी इच्छा है कर सकता है, मे है। Yes, return of income is a very clear word, there is no word loss. Or the income of any other person in respect of which he is assessable for the previous year. This is applicable from 1/4/2022. ठीक है। Updated return can be submitted at any time within 24 months from the end of relevant assessment year. तो असेसमेंट ईयर के एंड से 2 साल, मान लीजिए असेसमेंट ईयर 22-23 है तो 23 से 2 साल पकड़ लेने का, दैट इज 31 मार्च 2025 तक के आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। Updated return can be submitted whether और not he has furnished the return. आपने रिटर्न भरा नहीं भरा, irrelevant, updated return should be income return, बस इतना क्राइटेरिया है, right. Following points must be noted. पहला, updated return must be a income return. Yes, a loss return can be updated return only with it reflects income. तो इधर देखिए, लॉस रिटर्न अपडेटेड भी लॉस रिटर्न पॉसिबल नहीं है, income return updated income return possible है, income return updated loss return नहीं पॉसिबल है, loss return updated return income possible है। तो पॉइंट नंबर 1, ये रिटर्न सिर्फ इनकम रिटर्न हो सकता है, लॉस रिटर्न नहीं। दूसरा, अब अगर आप अपना इनकम अपडेट कर रहे हो तो हो सकता है आपका मैट क्रेडिट चेंज हो जाए, हो सकता है आपका अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन चेंज हो जाए।
अकॉर्डिंगली उसको भी क्या करना पड़ेगा, adjust. If the result of submitting updated return, the quantum of carry forward loss or unabsorbed depreciation or MAT AMT credit is to be reduced for any subsequent year, then updated return shall be furnished for each such subsequent year. क्योंकि इसको ईयर बाय ईयर एडजस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन की। याद दिला दूँ, unabsorbed depreciation can be set off against any head. याद आ रहा है क्या आपको, राइट? इसमें एक एक्सेप्शन है सैलरी, राइट? इसमें एक एक्सेप्शन क्या है, सैलरी। उस पर भी खैर एक केस तो है, बढ़ेंगे आगे। When updated return cannot be submitted, updated return कब सबमिट नहीं हो सकता? Point number 1, if updated return is a loss return, if updated return is a loss return, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करें, if updated return is a loss return. Second, if updated return has the effect of decreasing the tax liability, अगर आपका tax लायबिलिटी रिड्यूस हो रहा होगा अपडेटेड रिटर्न से, तो अपडेटेड रिटर्न पॉसिबल नहीं है फाइल करना। ऑब्वियसली लोअर इनकम या एग्जम्पशन क्लेमिंग यही हो सकता है। तो उन्होंने दूसरा क्राइटेरिया भी डाल दिया, क्योंकि लोग इतने समझदार थे कि क्या करते थे, देखो इनकम रिटर्न लेते थे, फिर इनकम रिटर्न लेते थे और उस रिटर्न से क्या क्लेम कर लेते थे, exemption, which would have reduce the overall tax liability. सरकार ने बड़ी समझदारी से दूसरा पॉइंट डाल दिया, ना ये लॉस होना चाहिए ना ये रिड्यूस tax लायबिलिटी होनी चाहिए। समझ में आ रहा है? <clears throat> If search has been initiated under section 132 or books of accounts has been requisitioned under 132A or survey has been conducted under 133A, अगर आपके यहाँ रेड हुई है, सर्च रिक्विजिशन किए हैं, आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स को क्या कर लिया, income tax डिपार्टमेंट ने सीज कर लिया है, या आपके प्रीमाइसेस पे सर्वे हुआ है रिसेंटली, उस साल का अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो सकता। तो अगर उस साल में रेड हुई है, उस साल में सर्वे हुआ है, उस साल में की बुक्स ऑफ अकाउंट्स रिक्विजिशन की गई है, तो आप उस साल का अपडेटेड रिटर्न फाइल नहीं कर सकते। इन शॉर्ट डिपार्टमेंट एक्शन पे नहीं कर सकते। Connected thereto, if any proceeding, assessment, reassessment, recomputation, revision is pending or has been completed, अगर उस साल का असेसमेंट ऑलरेडी हो चुका है या उस साल का असेसमेंट, रिकम्प्यूटेशन, रिवैल्यूएशन पेंडिंग है, तो भी आप अपडेटेड रिटर्न नहीं कर सकते। तो 1 2 3 स्टार्ट। अपडेटेड रिटर्न क्या मैं कह सकता हूं किसी भी डिपार्टमेंट एक्शन पे नहीं हो सकता? थोड़ा सा कट शॉर्ट करते हैं। असेसमेंट चालू है, असेसमेंट कंप्लीट हो गया, रिविजन चालू है, सर्च हुई है, सर्वे हुआ है, रिक्विजिशन हुआ है, इन किसी भी केसेस में आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। क्लियर है बेटा? हम अपडेटेड रिटर्न उसी साल की बात कर रहे हैं।
मतलब अगर असेसमेंट हुआ है तो
2021-22 का रिटर्न अपडेट करना है, इस साल का अगर सर्च चालू है, इस साल का अगर असेसमेंट चालू है, इस साल का असेसमेंट हो चुका है, तो आप अपडेटेड रिटर्न नहीं भर सकते। हम updated return with respect to particular year बोल रहे हैं, बराबर। तो डिपार्टमेंट का कोई भी एक्शन चालू है भाई साहब, डिपार्टमेंट का कोई भी एक्शन चालू है, आप क्या नहीं कर सकते, अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। A notice has been issued, वापस department action, to effect any money, bullion, jewellery, article और thing in case of any other person belong to assessee. मान लीजिए किसी और के यहाँ रेड हुई, किसी और के यहाँ रेड हुई और उसमें कुछ एसेट्स रिकवर हुए एंड एओ ये श्योर है कि ये किसको बिलोंग करते हैं, आपको बिलोंग करते हैं, तो उस केस में उस पर्टिकुलर ईयर के लिए आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। यानी नोटिस इशू हुई, असेसमेंट चल रहा है, असेसमेंट कंप्लीट हो गया, उस साल का सर्च, उस साल का सीजर, उस साल का अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो सकता। Where updated return is already furnished, भाई साहब अगर ऑलरेडी अपडेटेड रिटर्न हो चुका है तो रिवाइज अपडेटेड रिटर्न नहीं हो सकता। समझ में आई बात? सो अगर अपडेटेड रिटर्न ऑलरेडी फर्निश हो चुका है तो फिर से एक और बार उसी साल के लिए अपडेटेड रिटर्न नहीं हो सकता। हेलो, मान लीजिए 21-22 का अपडेटेड रिटर्न आपने ऑलरेडी भर दिया है, 21-22 का अपडेटेड रिटर्न नहीं हो सकता, 22-23 का हो सकता है क्या? हाँ, हम एक ईयर के लिए अपडेटेड रिटर्न की बात कर रहे हैं। Make sense? <clears throat> चलो छह रिपीट करो, क्वेश्चन इसी पे आएगा। लॉस रिटर्न अपडेटेड नहीं हो सकता अगर लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है तो। Search, requisition, survey, assessments, notice. छठवा, अगर अपडेटेड रिटर्न ऑलरेडी सबमिट हो गया है तो आप वापस से सबमिट नहीं कर सकते। सातवां, if AO has information in respect of such person in his possession under Money Laundering Act, Black Money Act, Prohibition of Benami Property Act, Smuggler of Foreign Exchange Manipulator Act, and this has been communicated to him prior to the date of filing return, updated return. मान लीजिए एओ के पास इंफॉर्मेशन आई है इस असेसी से रिलेटेड, एओ के पास क्या आई है, इंफॉर्मेशन आई है इस असेसी से रिलेटेड कि भैया ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर में है, यू नो बेनामी प्रॉपर्टी के अंदर में है। <coughs> अगर इन एक्ट के अंदर में ये पर्सन ऑलरेडी है, ये इंफॉर्मेशन उसको ऑलरेडी कम्युनिकेट किया हुआ है कि भैया तेरा नाम इसमें आया हुआ है, तू अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं करेगा। Information has been received under DTAA in respect of such person and same has been communicated to him. मान लीजिए किसी और कंट्री में तू tax चोरी करके आया है और उस कंट्री से DTAA information आ गई है तेरे नाम के अगेंस्ट में कि भैया ये पर्सन जो है हमारे यहाँ ब्लैक लिस्टेड है, आपके यहाँ छुपा है क्या, और ये हम तेरे को कम्युनिकेट कर चुके हैं कि तेरा DTAA में नाम आया है, यस, आप अपडेटेड रिटर्न नहीं सबमिट कर सकते। तो अगर फॉरेन tax डिफॉल्ट्स में भी तेरा नाम है तो तू अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएगा।
Any prosecution proceeding has been initiated, अगर income tax डिपार्टमेंट ने तेरे अगेंस्ट में ऑलरेडी प्रोसिक्यूशन इनिशिएट कर दिया है, ऑलरेडी क्या कर दिया, प्रोसिक्यूशन इनिशिएट कर दिया है, तो तू अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएगा। He is a person belonging to class और classes of person as may be notified. इसके अलावा सरकार और भी फ्यूचर में बता सकती है कि कब तेरे को अपडेटेड रिटर्न नहीं भरना है, बराबर। <coughs> अभी लास्ट टाइम क्वेश्चन आया था, give any five instances when updated return can not be submitted, यानी इसके ऊपर जो क्वेश्चन आएँगे वो इस तरह के क्या आएँगे, give any five instances when updated return can not be submitted. अब इसमें से कोई भी पाँच बोलने के, समझ में आ रही है बात, इसमें से कोई भी पाँच बोलने के। अब पाँच आप सिलेक्ट कर लो, बोलना क्या है। <laughs> जो छोटे वाले हैं वो सब उठा लो, जो छोटे वाले हैं वो सब उठा लो। <laughs> एक तो फिक्स है, एनी क्लास और classes of person as may be specified. Yes, <coughs> चलो बोलो एक बार रिपीट करो। पहला लॉस रिटर्न, दूसरा if decreasing the tax liability, any other specified, हाँ notice has been issued, assessment is pending और done, search survey requisition, yes और नो। नेक्स्ट बेनामी property, foreign exchange management act etcetera, हाँ डीटीडब्ल्यू में इंफॉर्मेशन आया है, हाँ updated return already submitted, any prosecution is pending. Clear this point? चलिए लेंगे यहाँ पे छोटा सा break, see you after the break. आज टाइम कैसे निकल गया पता नहीं चला ना।
हाँ जी, yes sir, welcome after the break. Break से पहले क्या कर रहे थे मालिक? अपडेटेड रिटर्न कर रहे थे। अपडेटेड रिटर्न के अंदर में हम लोगों ने क्या किया था? अपडेटेड रिटर्न के अंदर में हम लोगों ने किया था कि पर्सन क्या कर सकता है, अपना अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकता है। हम्म, अपडेटेड रिटर्न, अपडेटेड रिटर्न में क्या करना पड़ेगा सर? Tax कैलकुलेट करना पड़ेगा। Updated return can not be filed unless and until the additional tax is paid. उसके ऊपर आते हैं, मेरे हिसाब से पहले राइटिंग वाला पार्ट खत्म करते हैं। <coughs> सेक्शन मेरे हिसाब से पहले राइटिंग वाला पार्ट खत्म करते हैं। सेक्शन 139 8A आ जाओ। Updated return, yes, updated return. Any person can file an updated return of income within 2 years from the end of relevant assessment year. For example, assessment year is 22-23, then updated return can be filed up to 31st March 2025. In following cases, in following cases, updated return cannot be filed. Point number 1, if updated return is a loss return. Point number 2, updated return already filed. If notice is issued Assessment or reassessment is pending or done, any search, any search, survey, requisition is done, any prosecution is pending. <clears throat> Yes. Third, information is received under section 90 or 90A against such person. Information is received under point number A, FEMA, money laundering, एक मिनट, कुछ लोग फेस टू फेस में अभी आए हैं ब्रेक के बाद, सिर्फ फटाक से फोटो खींच करके क्विकली लिखो, मेरे को नीचे का पार्ट लिखना है, और थोड़ा ब्रेक कम टाइम के लिए लिया करो। हम्म, हम्म, अच्छा सही है, सही है, डन। ये हम ऑलरेडी लिख रहे हैं, जल्दी लिखना। मनी लॉन्ड्रिंग, बेनामी property, black money act, and this is communicated to assessee.
Just a minute, यहाँ पे तीसरा भी ऐड करना, it has a effect to reduce tax liability. Any other specified. Done है? Is this done?
चलो अब अपडेटेड रिटर्न अगर आपको सबमिट करना है, ध्यान से सुनिएगा, अपडेटेड रिटर्न अगर आपको सबमिट करना है तो आपको एडिशनल tax भरना पड़ेगा। अगर आपको अपडेटेड रिटर्न भरना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एडिशनल tax भरना पड़ेगा। इसके लिए एक सेक्शन है, सेक्शन 140 बी, एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया। नया सेक्शन का नाम है additional tax to be paid with updated return. मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, जल्दी से जल्दी जवाब देना तो एक एक कंसेप्ट क्लियर होते जाएगा। पॉइंट नंबर 1, क्या अपडेटेड रिटर्न में आप अपनी इनकम बढ़ाएँगे ही? अगर इनकम बढ़ेगी तो ऑब्वियस ही बात है tax वुड बी रिकम्प्यूटेड, बोलो हाँ, ठीक है। तो आपको एडिशनल tax पे करना है, आपको एडिशनल tax पे करना है। आप क्या करोगे, आप सबसे पहले निकालोगे अपना tax ऑन अपडेटेड इनकम। आप क्या करोगे, अपना tax निकालोगे ऑन अपडेटेड इनकम। इसमें क्या ऐड करोगे आप, इंटरेस्ट भी ऐड करोगे। आप इसमें क्या ऐड करोगे बोलो जल्दी से, इंटरेस्ट भी ऐड करोगे। तो ये आपका आया tax पेएबल, बराबर है, ये आया आपका tax पेएबल। इस tax पेएबल पे आपको क्या देना है, एडिशनल tax देना है। इस tax पेएबल पे आपको क्या देना है, एडिशनल tax देना है। मतलब tax तो आप इसलिए दे रहे हो because you are increasing the income. Just because government is giving you a facility to file updated return, कहीं ना कहीं वो पेनल्टी वर्ड यूज ना करके इसका नाम क्या यूज कर रहे हैं, एडिशनल tax. एडिशनल tax कितना सर? एडिशनल tax इज, ध्यान से सुनिएगा, 25% ऑफ tax पेएबल। Tax पेएबल का मतलब क्या हो गया भाई साहब? Tax पेएबल का मतलब हो गया ये, that is tax plus interest. Tax payable का मतलब क्या हो गया बोलो जल्दी से? Tax पेएबल का मतलब हो गया tax प्लस इंटरेस्ट। तो आप क्या करोगे, आप पे करोगे भैया 25% of tax and interest payable जो आपका है, इसका 25% आप क्या पे करोगे, एडिशनल tax. तो additional tax is 25% of tax payable if, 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 if the updated return filed within 12 months.
of relevant assessment year. Relevant assessment year से 12 महीने के अंदर में आपने अपडेटेड रिटर्न भरा, मतलब 31 मार्च 2024 अपने एग्जाम्पल में, अगर 31 मार्च 2024 से पहले आपने अपडेटेड रिटर्न भर दिया तो additional tax will be 25% of tax payable plus interest. समझ में आ रही है बात? एक मिनट वापस से सेक्शन 140 बी लाया गया। 140 बी ला करके क्या बोला, क्योंकि हम आपको सुविधा दे रहे अपडेटेड रिटर्न भरने की, हम आपसे एडिशनल tax लेंगे। Technically this is penalty only, पर उनने पेनल्टी नाम नहीं लिखा, क्योंकि पेनल्टी नाम लिख देते तो वापस से पूरे कंप्लायंसेस झमेले, सीआईटी से आप माफी ले सकते हो, ओओबीएच दो, ये सारे कंप्लायंसेस को बाजू रख के बहुत स्मार्टली उनने एक नया वर्ड ला लिया। उनने बोला देख 2 साल बाद भी हम तेरे को ऑप्शन दे रहे, तू क्या कर, तेरा अपडेटेड रिटर्न भर। असेसी, अरे यार मैं क्या को अपडेटेड रिटर्न भरू, साला तुम मेरे से एडिशनल tax भी भरवा रहे हो। एओ, बेटा भर दे 25%, अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग 50% 200%। अब तू डिसाइड कर ले तेरे को 50% 200% भरना है या चुपचाप 25 भरना, 50 भरना और बाजू हटना। समझ में आई बात? तू अपडेटेड रिटर्न भर रहा है, हम तेरे से कोई क्वेश्चनिंग नहीं कर रहे। अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग खोलने बैठ गए, तेरा पूरा काला चिट्टा खुलेगा। तो चुपचाप एडिशनल tax पे कर। ये जो 25% है ये इनकम का नहीं है, हेलो ट्रिंग ट्रिंग हेलो, ये इनकम का नहीं है। जो आपने इनकम बढ़ा दी उस पे जो tax आ रहा है या इंटरेस्ट आ रहा है उसका 25% है। हेलो। दूसरा 50% of tax payable if updated return is filed, if updated return is filed <coughs> after 12 months before 24 months. Make sense? <coughs> हम्म? तो सेक्शन 140 बी लाया। सेक्शन 140 बी ला करके बोलते हैं भैया आप अपडेटेड रिटर्न भरना चाहते हो बिंदास भरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप 140 बी के अंदर में बिंदास tax भरो। 140 बी बोलता है भैया एडिशनल tax देना है। एडिशनल tax कितना देना है ये 140 बी बताता है। 140 बी बोलता है भाई साहब अगर आप रेलेवेंट असेसमेंट ईयर के 12 महीने के अंदर में अपडेटेड रिटर्न भर देते हो हम 25% ही लेंगे। 12 महीने के बाद 24 महीने के अंदर करते हो, याद करो अपडेटेड 24 महीने तक कभी भी भरा जा सकता है, 12 महीने के बाद कभी भी भर सकते हो 50%। 50% ऑफ व्हाट? इनकम या tax payable? Tax payable. What do you mean by tax payable?
इंटरेस्ट, ठीक है। एक मिनट, हम जो इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, ध्यान से समझना, हम जो इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, हम कौन से इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं? इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 234A, 234B, 234C, ठीक है। यहां लिखो refer a combined problem in interest chapter. मैं आपको अभी ही ये क्वेश्चन नहीं ले सकता, आई होप यू अंडरस्टैंड। क्यों? क्योंकि जब तक आपको इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं करते आता, आप कंबाइंड प्रॉब्लम पे नहीं जा सकते। तो हम यहाँ पे लिख के रख देंगे, बेटा आगे चल के पढ़ लेना। तो हम यहाँ पे जो इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, ये इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं 234A, B and C के इंटरेस्ट की, बराबर है। तो tax on updated return plus interest जो आएगा ये बनेगा आपका tax पेबल। इस tax पेबल का 25% या 50% आपको पे करना है, डिपेंडिंग अपॉन आप अपडेटेड रिटर्न कब तक के सबमिट कर रहे हो उसके ऊपर, डिपेंडिंग अपॉन आप अपडेटेड रिटर्न कब तक के सबमिट कर रहे हो उसके ऊपर। अब आपके मन में एक सवाल बहुत जोर से उठना चाहिए, कैसे उठना चाहिए? बहुत जोर से। tax पेबल कैसे निकलेगा? मतलब क्या जो हम tax पेबल निकालेंगे उसमें जितना tax हमने पहले पे कर दिया है उसका क्रेडिट लेंगे या नहीं लेंगे? भाई ये तो सवाल उठना चाहिए कि नहीं उठना चाहिए? आपके मन में सवाल उठना चाहिए। tax पेबल मतलब क्या? tax पेबल मतलब जो सी अभी जो tax पेबल निकलेगा वो तो ग्रॉस इनकम पे निकलेगा, अंडरस्टैंड। जो tax निकलेगा वो नेट इनकम पे निकलेगा या ओवरऑल ग्रॉस इनकम पे निकलेगा? ओवरऑल ग्रॉस, क्योंकि सरचार्ज इफेक्ट आ सकता है। बात समझना, पहले आपकी इनकम थी 98 लाख, अब आपकी इनकम है 1.5 करोड़ अपडेटेड रिटर्न में, आपका तो सरचार्ज इंक्रीज हो गया ना। अगर सिर्फ नेट पे निकालोगे तो सरचार्ज इंपैक्ट आने ही नहीं वाला। इस चीज को मैं आपको आगे बताऊंगा एक प्रोपोर्शनेट डिविडेंड नाम के कंसेप्ट पे, जो थोड़ी देर मैंने पहले आपको बोल रहा था कि आप tax निकालते वक्त एक प्रोपोर्शनेट डिविडेंड कंसेप्ट आता है जो हम आगे देखेंगे। आपको इंपैक्ट देना ही पड़ेगा, आप जो tax निकालोगे ये ग्रॉस बेसिस पे निकालोगे। अब जब आप tax ही ग्रॉस बेसिस पे निकालोगे तो जो tax आपने पहले दिया, आप तो बोलोगे ना भाई उसका क्रेडिट देना मेरे को, मैं थोड़े ना ग्रॉस पे पे करेगा वापस से। यस, क्योंकि इंटरेस्ट आपको अगर वापस बोला पूरे ग्रॉस पे निकाल तो सोच के देखो, ए तो फिर भी हैंडल कर लोगे, बी और सी किधर जाएगा? समझ में आ रही बात? बी और सी बहुत खतरनाक इंटरेस्ट है जीवन के अंदर में। तो हम क्या करेंगे, tax पेबल मतलब क्या ये समझते हैं। आइए इधर सेक्शन 140 बी देखिए, section 140 B how to calculate tax. पहले इधर आओ, क्या आपको एडिशनल tax देना है? Yes, additional tax shall be payable at the time of furnishing updated return. Return भरने के टाइम पे आपको अपडेटेड रिटर्न भरने के टाइम पे देना है। If updated return is before completion of 12 months from the end of relevant assessment year, 25% of aggregate tax plus surcharge plus cess. Tax payable में सब आ गया, surcharge plus cess, right, and interest भी। तो यहाँ पे जो हम tax निकाल रहे हैं एवरीबॉडी, यहाँ पे जो हम tax निकाल रहे हैं tax ऑन अपडेटेड रिटर्न, यहाँ पे हम लिख सकते हैं इंक्लूडिंग सरचार्ज प्लस एचईसी।
जस्ट इन केस क्लैरिफिकेशन के लिए। तो ये जो tax आप निकल रहा है, ये tax जो निकलेगा ये including, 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 including surcharge and HEC, बराबर है? हाँ जी, <clears throat> कितना परसेंट? 25%। यही बिफोर कंप्लीशन ऑफ 24 मंथ्स रहा 50% ऑफ tax which include surcharge and HEC plus interest. ठीक है, एक मिनट, अब tax कैसे निकलेगा डिपेंड करता है। Assessee has not furnished the return earlier, assessee has furnished the return earlier. अगर असेसी ने रिटर्न पहले सबमिट किया है तो डेफिनेटली उसका डिफरेंशियल tax उसने पे किया होगा, मतलब he is liable to pay tax due together with interest and fees. The tax payable should be computed after taking into account the amount of tax earlier paid, any TDS, TCS, any MAT credit. समझ में आ रही बात? Yes. The aforesaid tax shall be increased by amount of refund if any issued. आपको अगर कोई रिफंड पहले इसमें इशू हुआ था तो वो रिफंड को क्या किया जाएगा, एड बैक कर दिया जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली उतना अमाउंट आपको मिल गया। Yes. Where no return has been furnished, आपने अगर रिटर्न पहले कभी फर्निश किया ही नहीं है तो ऐसा हो सकता है आपने कुछ एडवांस tax पे किया होगा, वो माइनस कर दो। सर एडवांस tax यहाँ माइनस नहीं होगा क्या? tax पेड मतलब एडवांस पूरा आ गया इसमें। कोई एडवांस tax आपने पे किया है वो माइनस हो जाएगा, कोई टीडीएस टीसीएस क्रेडिट होगा वो माइनस हो जाएगा, कोई रिलीफ होगा वो माइनस होगा। एक मिनट सर, यहाँ रिलीफ क्यों माइनस नहीं किया? कैसी बातें कर रहे हो यार, जब तुम tax पेबल ले रहे हो तो रिलीफ माइनस करके ही कंसिडर किया होगा तुमने पहले ही रिटर्न में, तो वापस थोड़े ना रिलीफ माइनस करोगे तुम। यहां तो तुमने रिटर्न पहले भरा ही नहीं, मतलब अब रिलीफ लोगे तुम। नेक्स्ट मैट और एएमटी क्रेडिट। सर यहां मैट एएमटी क्रेडिट यहां रखा है हमने, पर अगर tax पेबल में उसका भी इफेक्ट दे दिया गया है तो हम अकॉर्डिंगली वापस मैट और एएमटी क्रेडिट माइनस नहीं करेंगे। पर लॉजिकली अगर इनकम चेंज हो रही है तो मैट क्रेडिट चेंज होने के चांसेस है, इसलिए उसको अलग से लिखा है। तो what do you mean by tax payable? Tax payable का मतलब सीधा है, इसके पहले जो कुछ भी पे किया है वो माइनस हो जाएगा, बराबर है। अब इसको अगर हमें सीधे शब्दों में लिखना है, बड़े आसान शब्दों में, तो tax payable where ROI submitted earlier reduce all amount paid by assessee. Don't you think so? Simple शब्द में अगर हम इसको क्लैरिफाई करना चाहें तो जितना अमाउंट हमने ऑलरेडी पे किया है वो सब माइनस होगा। So where ROI is submitted earlier, reduce all the amount paid by assessee.
Where ROI not submitted earlier, जो भी आपका tax पेएबल आया इसमें से क्या-क्या माइनस होगा? Advance tax, relief under section 89, 90, 91, MAT oblique AMT credit, TDS oblique TCS. Done. Done है। एक एग्जाम्पल लिखेंगे, ट्राई करके देखिए कैसा आता है ये एग्जाम्पल। हाल फिलहाल में जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ उसमें मैं डायरेक्टली tax अमाउंट बता रहा हूँ आपको, ताकि आप सिर्फ एडिशनल पे क्लेम करो। आगे चल के हम पूरा एक कंबाइंड प्रॉब्लम ले लेंगे। Mister VJ has submitted updated return on 31st May 2024 for the year 21-22, 22-23 कर लेते हैं, 22-23, his tax liability based on updated return is one lakh forty thousand rupees. बराबर है? Compute additional tax payable under section 140B. Will your answer change if return is filed in February 2025, यहाँ पे असेसमेंट ईयर भी डाल देना। चलो जल्दी। आई थिंक आपका अगर tax आ रहा है 1,40,000 रुपीस का, तो आपका एडिशनल tax कितना आएगा एट द रेट ऑफ 25% कितना आ रहा है?
Is it 35,000? आपका टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा आप बोलो जल्दी से। अच्छा एक बात याद रखना, इसके बाद वापस से एचईसी वगैरह मत निकाल लेना, क्योंकि जो आप tax निकाला होगा वो full of surcharge and HEC होगा, तो ये सीधा डायरेक्ट अमाउंट है, ठीक है। कितना? इज इट 175? चलो total tax under section 140B बताइए, विल योर आंसर चेंज?
सर वो इकतीस मई का होगा
रुकना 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 रुकना, अरे वही तो गड़बड़ किया है इन्होंने।
मैंने
बोला आदित्य, किधर गड़बड़ किया?
मैंने सर
ये, ये किया ना 25%,
मतलब ये वाले
डेट देख,
चलान करने चालू कर दिया, मैंने डिडक्ट ही नहीं किया।
समझा तूने क्या किया? फिर भी 25% ले बेटा, 22-23 असेसमेंट ईयर, हाँ देख क्या गलती होती है छोटे से कैलकुलेशन में मिस्टेक। 22-23 असेसमेंट ईयर है, इसका 12 मंथ कहाँ तक होगा, बराबर? ये क्या डेट है?
हाँ, फर्स्ट में
फर्स्ट में ही सीधा क्या आना चाहिए था? समझ में आया क्या गलतियाँ होंगी? इधर डेट के साथ खेला जाएगा और तुम्हारे दिमाग के साथ खेला जाएगा। बुलाती है मगर जाने का नहीं। समझ में आया क्या गलती किया इधर? यहां लिखने का बुआ मामा, समझा? चम्मी कपूर बोलो, directly at the rate of 50%, is it 70,000? Is it two lakh ten thousand? बताइए, will your answer change? No. लिखो यहां पे, no, my answer will not change. <coughs> इस तरीके से तुम्हारे साथ खेला जाता है, समझ में आया? बच्चे को क्या लगता, हाँ टीचर ने पढ़ाया था पहले 12 मंथ, बाद में 24 मंथ। अरे झंडू तेरे को डेट ही इधर की दे देंगे और बाद में बोलेंगे विल योर आंसर चेंज। जरूरी नहीं हर चीज का आंसर यस हो, कई चीज का आंसर नो भी होता है, समझा? हर जगह यस नहीं बोलने आने का। No, my answer will not change because <coughs> because the tax payable beyond 12 months, <coughs> the tax payable beyond 12 months in case of section 140B, in case of section 140B, हाँ, tax payable in case of section 140B is 50%.
डन है जी, बहुत हार्ड। अब देखो इसमें लेवल अप कैसे किया जाएगा। इस क्वेश्चन के दो लेवल अप पॉसिबल है। पॉइंट नंबर वन, आपको अपडेटेड इनकम क्या हुई है वो बताए, आपको बोले tax पेबल निकालो 115 बीएसी के हिसाब से या नॉर्मल tax के हिसाब से। मतलब अब आपको ये tax पेबल ना दे करके एक लेवल अप दे सकते कि tax कंप्यूट करो। लेवल दूसरा, आपको इनकम अपडेटेड रिटर्न वाली बता दें और आपको बोले कि भैया tax निकालो, इंटरेस्ट निकालो और फिर अब, अ, यू नो एडिशनल tax निकालो। इसका तीसरा पार्ट क्या बदल सकता है इंस्टीट्यूट, वो हो सकता है आपको बोले अर्लियर रिटर्न भरा ही नहीं था, अपडेटेड रिटर्न ये है और पहले उसने TDS, TDS credit, MAT credit इतना दिया है, तो उस हिसाब से tax रिकम्प्यूट करो, इंटरेस्ट रिकम्प्यूट करो और फिर ये करो। बट मुझे नहीं लगता कि इतने लेवल अप तक के वो जाएँगे, मैक्स लेवल अप वो जा सकते हैं अपडेटेड रिटर्न में tax कंप्यूट कर। उससे भी हार्ड करना है तो क्या कर, इंटरेस्ट कैलकुलेट कर दे, उससे बियॉन्ड ये जा नहीं सकते। इंपैक्ट समझ में आया किस तरह से देना है इसको? बहुत शानदार। चलो बेटा, so this was the concept of updated return, done. चलो अब मैं, अगर आप देखेंगे ये पूरा का पूरा क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है, राइट। यहाँ कुछ केस लॉस बाकी है, यहाँ क्या है, कुछ केस लॉस बाकी है। रुको, इस केस लॉस को अभी नहीं करना है, रुक जाओ, इस केस लॉस को अभी नहीं करना है, बाद में करना है। पहले अब मैं चाह रहा हूँ कि आप क्या करो, आप मेरे साथ साथ ऑडियो रिवीजन रिकॉर्ड करो। हमारे तीन चैप्टर हो चुके हैं, इस तीन चैप्टर का हम ऑडियो रिवीजन रिकॉर्ड कर रहे हैं। जब मैं ऑडियो रिवीजन रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, हियर इन आफ्टर ध्यान से सुनना, हर चैप्टर का ऑडियो रिवीजन होगा। अगर आप मोबाइल में ये ऑडियो रिवीजन देख रहे हैं, ठीक है, मैं ट्राई करूँगा एक फोल्डर बना के इसमें सारे ऑडियो रिवीजन डाल दूँ या एटलीस्ट मेरे यूट्यूब के ऊपर डाल दूँ, मैं ये ट्राई करूँगा। बट आपसे पॉसिबल है कि आप दूसरा फोन लेकर के तब से रिकॉर्ड कर ले, मतलब इस चीज़ के लिए वेट ना करें। और बाकी सब लोग जितने लोग यहाँ पे हैं, ये ऑडियो रिवीजन रिकॉर्ड होते होते आप जो जो सेक्शन पढ़ाते जाऊँगा उस उस सेक्शन को बुक से या रजिस्टर से घुमाते जाएँगे, यही हमारा तुरंत रिवीजन भी हो जाएगा। ठीक है मालिक? अरे यार पानी खत्म हो गया, पानी बॉटल है, पानी का बॉटल देना, थैंक यू। चलो तो वॉइस रिकॉर्डर ऑन करो अपने इसका, बराबर। मैं थ्री टू वन में चालू करवाऊँगा।
Three two one go. Hello guys, good evening, this is Vijay Sarda from Ekatvam Academy. ये है फाइनल्स का direct taxes का ऑडियो रिवीजन। आज जो चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ये चैप्टर है return of income. Return of income में सबसे पहले शुरुआत की जाती है सेक्शन 139 ए की। 139 ए टॉक्स अबाउट पैन। चलिए किस किस को पैन लेने की जरूरत है हम इस बारे में बात कर लेते हैं। पैन किस किस को लेना है। पहला, every person whose income exceed basic exemption limit. दूसरा, चैरिटेबल ट्रस्ट। तीसरा, every business whose sales turnover exceed 5 lakh rupees. Fourth, a person who is resident individual, a person other than resident individual whose financial transaction exceed 2.5 lakh. Fifth, person holding the position of director, trustee, MD, CEO, member. Next, a person, any other person who has been notified. अब कौन नोटिफाई किया है, इसमें तीन क्राइटेरिया है। A person who deposit the cash in aggregate exceeding 20 lakh, person who withdraw the cash in aggregate 20 lakh and a person opening current account, CC account. अगर आपने पैन नहीं दिया तो नॉन कंप्लायंस के लिए 272 बी के अंदर में पेनल्टी लगती है 10,000 रुपीज। यस और नो? चलिए नेक्स्ट सेक्शन था सेक्शन 139 डबल ए, आ से Aadhaar. Yes, every person who is required to file return, who is required to file return must furnish his Aadhaar number. Yes, or applying the PAN must furnish his Aadhaar number. Aadhaar if not available, kindly sub-, uh, submit enrollment ID. In four cases, Aadhaar is not required. Assessee is non-resident, he is non-citizen, his age is 80 above, or a person residing in Assam, Meghalaya and Jammu and Kashmir. Then we have gone through next section, section 139 1C. 139 1C said a central government has power to exempt class or classes of person from filing return of income. Then we have gone through section 139B, filing of return by TRP. TRP is an individual who has been notified as TRP. Yes. Following person can't be TRP: a chartered accountant, a legal practitioner and a person as may be notified. Three returns can't be submitted by TRP. Uh, original return if not filed by TRP, revised return can't be filed. Tax audit cases and return of a non-resident cannot be filed by TRP. Then we have gone through section 139 1A, bulk return. Em-, certain employee and employer has an option to file the return through employer. This scheme was optional only in 16 cities and to employer who has TAN and at least 50 employee. Employee will submit all the data to employer and employer will submit the information to the income tax department.
Yes. Next section is section 139, who will file return. Now there is a long list who can file the return. First, company and firm must file the return. Second, ROR having asset or signing authority outside India, either as a beneficiary or as a beneficial owner. Any person who is other than individual HUF, AOP, BOI, AJP if income exceed basic exemption limit. Third, individual HUF, AOP, BOI, AJP if income before claiming deduction and exemption under 54 series exceed basic exemption limit. Fifth, any person, any person, everybody, याद करके देखो, any person who has deposited more than 1 crore in a current account, deposited more than 50 lakh in a saving account, turnover from the business exceed 60 lakh, turnover from a profession exceed 10 lakh. In case of senior citizen, his TDS deducted exceed 50,000. In case of non-senior citizen, his TDS deducted exceed 25,000. His electric consumption is exceeding rupees 1 lakh. Expenditure on foreign travel for himself and other person exceed 2 lakhs and fulfill any other condition as may be prescribed. Yes or no? Further, हमने बात करी थी other persons. पहला उसमें था 139 4A, a charitable trust must file the return if income before claiming exemption under 11 and 12 exceed basic exemption limit. 139 4B, political party must file return if income before claiming you know <clears throat> exemption under 13A. 139 4C, if institution covered under section 10 <coughs> must file the return if income exceed basic exemption limit. 139 4D, college institution covered under section 35 must file return. 139 4E 4F, a business trust and investment fund must file return of income. इसके बाद हम लोगों ने देखा था, याद होगा तो बेटा, इसके बाद हम लोगों ने देखा था 139 1. 139 1 आपको बताता है due date of filing return. So what is the due date of filing return? In case of person covered under the tax or sorry, person covered under transfer pricing reporting, 30th November of the assessment year. A company covered, uh, uh, any other company, 31st October of the assessment year. Person liable to tax audit, <coughs> 31st October, other person 31st July of the assessment year. In case of firm, unless and until firm finalize the profit, partner cannot file. So due date of partner will be equal to the due date of firm. In case of Portuguese civil code is applicable, then the due date of spouse will be the due date of husband. Yes or no? Then हम लोगों ने बात करी थी 139.3 loss return. As per section 80 read with section 139.3, in order to carry forward the loss, the return must be filed. 3 loss shall be carried forward only when return is filed on time. PGBP, capital gain, loss from owning and maintaining horse races. However, HP loss can be carried forward even if return is not filed on time. Unabsorbed depreciation sh-, uh, shall be carried forward even if when return is not filed. Then हमने बात करी थी 139.4 की, belated return. A belated return can be submitted when return cannot be submitted under 139.1 or 142 1, 3 months prior to the end of assessment year और before completion of assessment whichever is earlier. फिर हमने बात करी थी 139(5 की। 139(5 हमसे कहता है that a revise return can be filed when assessee finds any error और omission in the return filed. Any error or omission in the return filed 3 months prior to the end of assessment year or before completion of assessment, whichever is earlier. फिर हमने बात करी थी सेक्शन 139(9 की। If assessee find any, if AO finds any defect in the return filed, he will communicate to the assessee of such defect within 15 days rectified, valid return, else invalid return. Then हम लोगों ने बात करी थी section 140, who shall sign the return. Technically this section is not applicable now, आप इसको ऑप्शन में भी डाल सकते हो। इसके बाद हम लोगों ने बात करी थी, इसके बाद हम लोगों ने बात करी थी, अ, सेक्शन 139(8A अपडेटेड रिटर्न की। Any person can file his updated return within 2 years from the end of relevant assessment year, right? Updated return can be filed only when the assessee is ready to pay additional tax. Updated return cannot be submitted in 10 cases. Situation number 1, he is filing a loss updated return. Situation 2, updated return is already filed. Situation 3, if the tax liability is going to reduce. इन तीन केसेस में अपडेटेड रिटर्न फाइल नहीं कर सकते। फर्दर, अगर नोटिस आपको इशू हुआ है, असेसमेंट रीअसेसमेंट पेंडिंग है या कंप्लीट हो चुकी है, सर्च सीजर रिक्विजिशन ऑलरेडी चालू है या आपके ऊपर प्रोसिक्यूशन वाले केस चालू है, इन चारों केसेस में भी अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। फर्दर, अगर एओ ने आपको ऑलरेडी कम्युनिकेट किया है कि आपके ऊपर बेनामी property FEMA, you know money laundering act वाले केस एप्लीकेबल है या आपके अगेंस्ट में डीटीडब्ल्यू नोटिस रिसीव हुई है, आप अपडेटेड रिटर्न फाइल नहीं कर सकते। Lastly any other as may be prescribe. जब भी आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट करेंगे, सेक्शन 140 बी आपसे कहता है आपको एडिशनल tax पे करना है। Additional tax is a tax on tax payable. Yes, additional tax is 25% of tax payable. अगर आपने अपडेटेड रिटर्न विद इन 12 मंथ्स भर दिया। Additional tax is 50% of the tax payable अगर आपने अपडेटेड रिटर्न सबमिट किया within 24 months of the relevant assessment year. याद रखें जो tax पेबल है, ये tax payable is tax plus interest. जब आप tax निकालेंगे, tax shall be inclusive of surcharge and HEC, and interest means interest under 234 A B and C. Yes और नो, राइट? अच्छा जी सर, इसके बाद, इसके बाद हम लोगों ने एक और, अ, प्रोविजन पढ़ी थी, मैं आपको याद दिला दूं।
Consequences of not filing the return. अगर रिटर्न आपने टाइम पे फाइल नहीं किया, आपको पहला 234A का इंटरेस्ट लग सकता है, 234F की फीस लग सकती है। फीस कितनी? 5000 rupees. If income does not exceed 5 lakh, the maximum fees is 1000 rupees. Yes और नो? देन डिपार्टमेंट एक्शन ले सकता है आपके ऊपर, आपको 142(1 का नोटिस आ सकता है, 144 का बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो सकता है आपके ऊपर, या फिर वो आपके ऊपर प्रोसिक्यूशन भी लगा सकता है एज पर 276 सीसी। यस और no? Thank you so much. अपने दोस्तों को भी इसे फॉरवर्ड कर देना। Bye bye and take care. साढ़े नौ मिनट में पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया। आज आपका सिंपली एक ही काम है, घर जाते जाते इसको सुन लेना, सोने से पहले, सोने के बाद, उठने के बाद 3 बार पढ़ना है, खाने से पहले, खाने के साथ, खाने के बाद 3 बार पढ़ना है। सबसे बेस्ट पार्ट ये हो गया, दो ढाई, दो से ढाई दिन से हम इस चैप्टर को चला रहे हैं, जो 6 से 7 घंटे का चैप्टर है, पूरे 10 मिनट में रिवाइज हो गया। बात समझ में आ रही है? अपने दोस्तों को अपने तरफ से फ्री गिफ्ट भेजना, ले बोलना पूरा रिवीजन। ये सुनो, चलो तुरंत इसको पहले सेव कर लो। पहुँच गए बेटा, बढ़िया। चलिए नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर क्या था अपना? Income tax authorities. मेनली इसके 3 सेक्शन रिवाइज करने हैं अपने को, यस, बट हम फटाफट रिवाइज कर लेंगे। चलो एक और, 3 2 <coughs> and start. Hello guys, good evening, this is Vijay Sarda from Ekatvam Academy. हम बात कर रहे हैं CA CMA final direct taxes की। ये है audio revision chapter income tax authorities का। income tax अथॉरिटीज में सबसे पहले आता है सेक्शन 116। इसके अंदर में क्या-क्या कवर होता है सर? 116 के अंदर में income tax अथॉरिटी मीन सबसे पहले सीबीडीटी। इसके बाद में दो विंग होते हैं, analysis wing and investigation wing. Under the analysis wing you get CCIT और PC, PCCIT. Under the investigation wing you get DGIT और प्रिंसिपल डीजीआईटी। सीसीआईटी के नीचे you get principal CIT और CIT. Under the investigation wing you get principal DGIT और डीआईटी और सीआईटी अपील्स। फिर उसके नीचे joint commissioner, joint director, assistant CIT appeal, उसके नीचे एसीडीसी, एडीडीडी, उसके नीचे ITO, tax recovery officer and inspector of income tax. Then section 117, the appointments of officer will be con-, will be controlled by central government. Section 118, central government will decide who officer will be subordinate to whom.
Then section 119, 119.1, 119.2. 119.1 says that CBDT has CBDT can issue any order, any notification, any circulars. However, two orders can't be issued to make a particular assessment or make a assessment in a particular manner and interfere with the order of CIT appeals. Yes or no? Second, CBDT can provide any kind of relief. They can admit belated application, they allow exemption, they can allow refund. Yes or no? Then 119A income tax can bring up the taxpayer charters. फिर हमने बात करी थी सेक्शन 120, 124, 127, 129, all submerged with section 130, जिसके अंदर में हमने देखा था in central government will bring in a scheme to submerge section 120, 124, 127 and 129, wherein to bring that efficiency, transparency and accountability by eliminating the interface between income tax authority, optimum utilization of resources and bringing the team based assessment, bringing the team based assessment. Clear है मालिक? Next point, next point, incumbency of the office, section 129. Yes, income tax authority who cease to exist the jurisdiction will be succeeded by another officer. Another officer will take up the case from the place where the earlier officer has left the work. However, assessee do has a right to demand income tax officer that he be reheard or he be reheard before completion of assessment. Yes or no? Thank you so much. अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहना। कितने मिनट? <coughs> ढाई मिनट। तुरंत सेव कर लें। डन। अच्छा, एक काम और कर सकते हो तुम लोग। मान लो ऐसा हो सकता है बहुत सारे बच्चे मोबाइल पे ही लेक्चर देख रहे हो, अगर आप लोग फेस टू फेस वाले कुछ रिकॉर्ड कर रहे हो तो प्लीज उसे क्या कर दो, अपना जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसके ऊपर डाल दो। मान लीजिए अगर आप Google drive pen drive student है, हमने हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, हम क्या करेंगे इसके नीचे, अ, इस वीडियो के नीचे यूट्यूब पे उसका लिंक दे देंगे। आप अगर यूट्यूब पे भी पहले 10 लेक्चर देख रहे हैं तो आप ज्वाइन कर पाएंगे। यस, या आपको जो, अ, you know link आएगी, लेक्चर की की आएगी, मैं ट्राई करूंगा कि उसके साथ व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी अटैच हो जाए ताकि आप डायरेक्टली उसके अंदर में क्या हो सके, ऐड हो सके। यस और नो? अच्छा जी, चलो चैप्टर नंबर 1 भी करें, तुरंत दान महाकल्याण खत्म करते हैं। अब तुम इतना फोर्स कर रहे हो तो खत्म कर ही देते हैं कि उसको कल करना है और जो होमवर्क था उसको देख लेना है। चलो एक काम करते हैं, <clears throat> complete ही कर लेते हैं बेसिक्स। चलो Three two one go. Hello guys, good evening, this is vijay sarda from Ekatvam Academy. हम बात कर रहे हैं फाइनल डायरेक्ट टैक्सेस की रिवीजन, ऑडियो रिवीजन की। यस और नो? आज चैप्टर का हम रिवीजन उठाएंगे बेसिक्स का। भाई साहब फटाफट याद रखिएगा। Income tax act extend to whole of India. There are 298 section, 14 schedules in the income tax. The scope of income tax include income tax act, income tax rules, notification, circulars and case laws. याद आ रहा है मालिक आपको? Yes. What is the constitutional validity of income tax? Article 265 कहता है no taxes can be levied or collected except by authority of law. Now who is the authority who will pass the law? Parliament or president? Yes, as per Article 245 or Article 123 can pass the law. All the taxes which has been collected shall be divided between center and state as may be decided by president. However, surcharge will be kept by union and cess can, all, can only be used for specific purposes. याद रखें, tax कलेक्ट करने का जो राइट है ये सेंटर को दिया है by entry number 82 to the union list. However agriculture income पे tax कलेक्ट करने का पावर स्टेट को दिया गया है by entry number 46 to the state list. Yes और नो? देन हम लोगों ने बात करी थी जो यू नो tax है, tax में जो चेंजेस आते हैं ये कहां से आते हैं? बजट से आते हैं। Sir budget is prepared as per fiscal responsibility and budget management act. जो बजट होता है हर साल एक ही बजट आता है 1 फरवरी को, लेकिन in the year of election दो बजट आते हैं, एक होता है इंटरिम बजट, एक होता है final budget. Yes, in the year of election दो बजट होते हैं, interim budget as well as final budget. Budget की एप्लीकेबिलिटी कब से होती है? अपकमिंग 1 अप्रैल से आपका बजट एप्लीकेबल हो जाता है, लेकिन इसका इफेक्ट एक्चुअली असेसमेंट ईयर में ही आने वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि पूरा income tax असेसमेंट ईयर की लैंग्वेज में लिखा है। फिर हम आगे बढ़े, हम लोगों ने देखा India, income tax extend to whole of India. India का मतलब क्या है? India extend up to 200 nautical miles, that is up to exclusive economic zone. फिर हमने बात करी थी सेक्शन नंबर 4 की, जहां से आगे की चीजें आगे बढ़ती है। Income taxes payable for any assessment year at the rate specified by Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year, right? सबसे पहले हम चलते हैं previous year assessment year word को क्लियर करने के लिए। What is previous year? Sir, section 3 आपको बताता है previous year is the year preceding the assessment year. Section 2 subsection 9 आपको बताता है assessment year is the year starting from 1 April every year. Assessment year is a period of 12 months. Previous year can be of less than 12 months. Yes or no? In case of business commencement, previous year start from the date of commencement. Previous year start from the dates of commencement. Yes or no? As a general rule, income of previous year is taxable in assessment year. लेकिन इसके 5 exception है। AOP, BOI form for short duration, non-resident shipping business, closure of business, transfer of property to avoid tax and person living in India permanently. Yes or no?
सो ये था प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर। फिर हम बात करते हैं टोटल इनकम। देखिए सोर्स ऑफ इनकम अनलिमिटेड है, हेड्स 5 है, salary, HP, PGBP, capital gain, other sources. इन पाँचों हेड को मिलाओ, क्लबिंग एंड सेट ऑफ के एडजस्टमेंट्स करो, इसके बाद आपको मिलता है gross total income. Gross total income में से चैप्टर 6 के डिडक्शन माइनस करो, आपको मिलता है total income. You pay tax on total income. Yes. फिर हमने सेक्शन 4 में ही एक और वर्ड ढूंढा, पर्सन। क्या वर्ड पर्सन डिफाइंड है? सेक्शन 231 पर्सन कम्युनिकेट करता है। Person means individual, HUF, AOP, BOI, AJP. Yes और नो? फिर हम बात कर रहे थे असेसी। असेसी पूरे income tax में जगह पे असेसी वर्ड लिखा हुआ है। सेक्शन 2 सबसेक्शन 7 बताता है assessee. Assessee means every person who is liable to pay tax और any other sum under the act और in respect of other person income और loss he is assessable and also include deemed to be assessee, assessee in default. याद आ रहा है? अब सेक्शन 4 का लास्ट वर्ड बचता है tax. अगर हम बात करें tax की तो <coughs> tax के पास, असेसी के पास दो ऑप्शन है, एक है न्यू स्कीम, एक है ओल्ड स्कीम। यस और नो, राइट? असेसमेंट ईयर 24-25 से एक ट्विस्ट आया है। ट्विस्ट ये है कि जो पहले ऑल्टरनेटिव tax स्कीम थी अब वो डिफॉल्ट tax स्कीम है, राइट? और असेसी क्या कर सकता है, ओल्ड स्कीम को ऑप्ट कर सकता है। सबसे पहले हम ओल्ड स्कीम में tax समझने गए, चलो याद करके देखो। ओल्ड स्कीम में एज के बेसिस पे स्लैब रेट थे, कौन कौन से? Non senior citizen, non resident, individual, HUF, AOP, BOI, AJP up to 2,50,000 nil, 2,50,000 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, above 10 lakh 30%. Senior citizen के लिए अप टू 3 लाख nil, 3 lakh to 5 lakh बोलो 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, about 10 lakh 30%. Super senior citizen के लिए ये लिमिट थी 5 लाख। Tax कैलकुलेट करते वक्त हम पाँच चीजों का, छह चीजों का ध्यान रखते थे। पहला, tax shall be added with surcharge at the rate of 4%. Second, total income and total tax must be rounded off in multiple of rupees 10. Third, special income shall be taxed at special rate, wherein long term under 112 20%, short term under 111A 15%, long term under 112A beyond 1 lakh 10%, special income that is casual income 30%. Yes or no? Fourth point हमने पढ़ा था, if assessee cannot absorb basic exemption limit and has special income other than casual income, such special income will be first adjusted towards basic exemption limit. Fourth was rebate. याद रखें गूगल पे नहीं जाना है, रिबेट ओल्ड केस में आज भी 5 लाख ही है। If assessee is individual, he is resident, total income does not exceed 5 lakh, rebate is lower of hmm, 12,500 और 100% ऑफ tax. सिक्स पॉइंट हमने पढ़ा था सरचार्ज। सरचार्ज हमने क्या पढ़ा था? Up to 50 lakhs there is no surcharge for individual HUF, AOP, BOI, JP. Yes.
50 lakh to 1 crore 10% any income, 1 crore to 2 crore 15% any income, 2 crore to 5 crore capital gain and dividend income 15%, other income 25%. Above 5 crore capital gain and dividend income 15%, other income 37%. If your dividend income plus other income exceed 2 crore but not covered in case number 4 and 5, the surcharge is restricted to 15%. याद आ रहा है आप सभी को? ये थे आपके 6 पॉइंट tax कैलकुलेट करते वक्त। प्लस अब आते हैं हम लोग alternative, wait not alternative, firm tax rate was 30%, surcharge in case of firm was 12% if the income exceed 1 crore and HEC was 4%. Cooperative society के लिए tax था फर्स्ट 10,000 पे 10%, नेक्स्ट 10,000 पे 20%, बैलेंस के ऊपर 30%. If income is between 1 to 10 crore 7% surcharge, above 10 crore 12% surcharge plus HEC remain common. Yes. <clears throat> Domestic company turnover of 21-22 does not exceed 400 crore, 25% is the tax rate, else 30% is the tax rate. Yes, if income is between 1 to 10 crore, 7% surcharge, above 10 crore, 12% surcharge. In case of foreign company, the tax rate is 40%, surcharge rate is 2 or 5% and HEC is 4%. याद आ रहा है? यहाँ आपका ओल्ड tax स्कीम खत्म होता है और न्यू tax स्कीम चालू होता है 115 BAC. Hereinafter, from assessment year 24-25, 115 BAC is applicable to individual HUF, AOP, BOI, AJP. The tax rate is <coughs> specified under 115 BAC 1A up to 3 lakh nil, 3 lakh to 6 lakh 5%, 6 lakh to 9 lakh 10%, 9 lakh to 12 lakh 15%, 12 lakh to 15 lakh हाँ, 20% and above 15 lakh 30%. Yes, surcharge is 10, 15, 25, 37. Yes or no? Special income is taxable at special rate HEC 4%. याद आ रहा है मालिक आपको? फर्दर अगर आपको 115 BAC ऑप्ट करना है, अगर आपको 115 BAC क्या करना है बेटा, ऑप्ट करना है, <coughs> तो आपको कुछ डिडक्शंस छोड़ने पड़ेंगे। सैलरी में स्टैंडर्ड डिडक्शन छोड़ना पड़ता था, याद आ रहा है क्या? लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है जो मैं सैलरी में बताऊंगा, क्योंकि क्या किया गया है 115 BAC में उनने 50,000 का जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो रखा है और आगे का हटा दिया, तो ये एक एक्सेप्शन लाया गया है इस पर्टिकुलर असेसमेंट ईयर से। नेक्स्ट, आपको स्टैंड, आपको सेक्शन 16 के डिडक्शन छोड़ने हैं, आपको एचआरए क्लेम नहीं करना है, आपको फ्री फूड क्लेम नहीं करना है, आपको लीव ट्रैवल नहीं करना है। एचपी में आईएफओएस, सॉरी आईओबीसी का लॉस। फिर पीजीबीपी के अंदर में additional depreciation 32 AD, 33 AB, 33 ABA, 35 AD, section 35 triple C and section 35। Then IFOS में फैमिली पेंशन छोड़ना है, क्लबिंग के अंदर में 1032 छोड़ना है, एग्जम्पशन के अंदर में 1017 डेली अलाउंस वाला पार्ट छोड़ना है, डिडक्शंस के अंदर में any deduction except 80 J J A A, 80 C C D, 80 L A, याद आ रहा है क्या आपको? यस और नो? और 80 सी सी एच कुछ नया आया है वो। फिर हमने बात करी थी 115 बी ए डी की। 115 B A D cooperative societies जो है इनके लिए tax रेट आया था 25.168% प्रोवाइडेड ये कुछ डिडक्शंस ना ले। फिर हमने बात करी थी 115 B A E, 115 B A E manufacturing cooperative societies will be liable to 17.16% effective rate, other activity से आने वाला इनकम 25.168%। फिर हमने बात करी थी कंपनीज की 115 B A A B A B, manufacturing काय में होना चाहिए, जल्दी से बताओ, सर्च करो मैन्युफैक्चरिंग कहाँ होना चाहिए, याद होगा आपको, तो मैन्युफैक्चरिंग होना चाहिए 115 बी ए बी के अंदर में। So if company is engaged in domestic company engaged in manufacturing, manufacturing से आने वाला एक्टिविटी 17.16%, अदर एक्टिविटी से आने वाला इनकम, अदर एक्टिविटी से आने वाला इनकम बोलो कितना, 25.168%। याद आ रहा है क्या मालिक आपको? यस और नो? अगर एओ ने आपका प्रॉफिट इंक्रीज किया है, यस, क्लोज कनेक्शन के कारण, तो आपका 30% प्लस सरचार्ज प्लस एचईसी आता है। याद आ रहा है क्या मालिक आपको? इसके अलावा जो भी अदर डोमेस्टिक कंपनी है, इसके अलावा जो भी अदर डोमेस्टिक कंपनी है, इन अदर डोमेस्टिक कंपनी के अंदर में, राइट, अदर डोमेस्टिक कंपनी के अंदर में बोलो जल्दी से 25.168% का tax आएगा, हाँ या ना, प्रोवाइडेड आपको डिडक्शन ना ले, which is common to all. याद आ रहा है मालिक? That's it. So thank you so much, bye bye and take care. Done है जी। ओह, <coughs> हालत खराब हो जाती है भाई। <coughs> चलिए, thank you so much for the day, मिलूंगा आपसे कल। Don't worry about the homeworks, वो अपन कंप्लीट करा लेंगे। Hasta la vista, take care. कल से लेक्चर कहाँ होगा? यूट्यूब पे नहीं होगा, कल से स्ट्रेट अवे हम ऐप पे मिलेंगे।
सर ये तो Person has the time to file belated return and revised return, can it, but he hasn't submitted any return. Can a, can a AO pass?